हेलो एवरीवन, मैं पंकज वैष्णव एक बार फिर से आप सभी का Crazy gk trick के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। आज के इस सेशन में देखिए मैं आप सभी के लिए Indian polity की मैराथन क्लास लेकर आया हूं, स्पेशली रेलवे की एग्जाम के लिए, क्योंकि आप सभी को पता है 2024 में रेलवे की काफ़ी सारी एग्जाम्स लाइनअप है। इसमें से RPF, एसआई और कांस्टेबल का नोटिफिकेशन भी आ चुका है फ्रेंड्स। तो रेलवे की प्रीवियस एग्जाम में पॉलिटी के जिन जिन टॉपिक से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी टॉपिक को यहाँ पर आज इस मैराथन में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे इन सिंगल वीडियो। तो पूरे वीडियो को एंड तक देखिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी को पता है ये आरआरबी 2024 का कैलेंडर है, काफी सारी एग्जाम्स लाइनअप है और इसमें से जैसा कि अभी मैंने आपको बताया RRB RPF एग्जाम का नोटिफिकेशन आ चुका है। तो आरआरबी की प्रीवियस एग्जाम में पॉलिटी के जिन टॉपिक से सबसे ज्यादा क्वेश्चन आए हैं उनमें देखिए पांच टॉपिक सबसे इंपॉर्टेंट है, जैसे आर्टिकल्स, कॉन्स्टिट्यूशन या Indian polity के आर्टिकल से प्रीवियस आरआरबी के एग्जाम में 91 क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसके अलावा फंडामेंटल राइट्स से 28 क्वेश्चन हमें देखने को मिले हैं, पार्लियामेंट से 51 क्वेश्चन देखने को मिले हैं, प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट से 54 और संविधान संशोधन से हमें 28 क्वेश्चन प्रीवियस रेलवे की एग्जाम में आते हुए दिखाई दिए हैं। तो इन सभी टॉपिक को आज इस सिंगल वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स, चार टॉपिक मैं आपको यहां पर पढ़ाऊंगा। इन चार टॉपिक को जब आप पढ़ लेंगे तो आपके आर्टिकल्स इजीली यहां पर कवर हो जाएंगे, क्योंकि fundamental rights, parliament, president, vice president और संविधान संशोधन से जिन आर्टिकल से क्वेश्चन आते हैं वो आपके यहीं पर कवर हो जाएंगे। तो इन चार टॉपिक से हमारे पांचों टॉपिक यहां पर कवर हो जाएंगे। देखिए अदर टॉपिक से भी कम क्वेश्चन आते हैं लेकिन वो भी पूछे जाते हैं, जैसे directive principles of state policy, मतलब नीति निर्देशक तत्वों से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज से पूछे जाते हैं, स्टेट लेजिस्लेचर से पूछे जाते हैं, लेकिन वहां से क्वेश्चन कम आते हैं, इसलिए सबसे ज्यादा क्वेश्चन जहां से पूछे जाते हैं उनको यहां पर आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। अदर टॉपिक अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आपके लिए देखिए रेलवे की target batch crazy GK trick के Root एप्लीकेशन पर अवेलेबल है। 2024 में रेलवे की जितनी भी एग्जाम्स है, जैसे Technician ग्रेड 3, इसके अलावा assistant loco pilot, RPF SI constable.
RRB Group D और रेलवे एनटीपीसी, ये सारी एग्जाम्स आपकी इस सिंगल बैच में ही कंप्लीट हो जाएगी। तो Root एप्लीकेशन पर आपके लिए लगातार लाइव क्लासेस देखिए शुरू कर दी गई है। Root एप्लीकेशन को चेकआउट कीजिए। अगर आप अदर एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो एसएससी के लिए, सिविल सर्विसेज के लिए भी काफ़ी सारे कोर्सेस आपके लिए Root एप्लीकेशन पर अवेलेबल है। Yearly Current Affairs की ई बुक भी आपको Root एप्लीकेशन पर मिल जाएगी। तो एक बार Root एप्लीकेशन पर विजिट जरूर कीजिएगा। और रेलवे की टारगेट बैच बहुत ही नॉमिनल चार्जेस में आपके लिए Root एप्लीकेशन पर, Root एप्लीकेशन पर अवेलेबल है, तो वहां पर जाकर आप ज्वाइन कर लीजिए। पॉलिटी के सारे टॉपिक वहां पर आपके कवर हो जाएंगे, कितने भी क्वेश्चन आते हो, भले ही एक क्वेश्चन भी आता हो तो वहां पर कवर हो जाएगा। और रेलवे के मैथ्स, रीजनिंग, साइंस, जीएस के जो अदर सब्जेक्ट है वो भी आपके इसी सिंगल बैच में कवर हो जाएंगे। तो Root एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और एक बार चेकआउट जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं देखिए फंडामेंटल राइट की। चार टॉपिक में सबसे पहला टॉपिक है हमारा फंडामेंटल राइट। फंडामेंटल राइट से सबसे ज्यादा क्वेश्चन रेलवे की एग्जाम में आर्टिकल से ही पूछे गए हैं, क्योंकि इस टॉपिक में सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल ही। ओके, कौन सा आर्टिकल किसकी बात करता है ये हमें अधिकतर एग्जाम में पूछा गया। तो देखिए फंडामेंटल राइट्स की बात करें तो सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के भाग तीन में आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक के जो आर्टिकल है वो फंडामेंटल राइट्स के अंतर्गत भाग तीन के अंतर्गत आते हैं। मौलिक अधिकार हमने यूएसए के संविधान से लिए हैं, ठीक है। जब हमने यूएसए के संविधान को कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर्स ने पढ़ा तो वहां से हमने फंडामेंटल राइट्स को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में लिया। भाग तीन में आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक के आर्टिकल। यहां पर आर्टिकल की बात करते हैं तो आर्टिकल 12 स्टेट को डिफाइन करता है, स्टेट की डेफिनेशन देता है। इसके अलावा आर्टिकल 13 की बात करें तो आर्टिकल 13 कुछ बाउंडेशन लगाता है। किस पर? सबसे पहले आर्टिकल 13 के सब क्लॉज 1 में कहा गया है, वैसे सब क्लॉज नॉर्मली नहीं पूछे जाते पर फिर भी हम यहां पर देख लेते हैं। आर्टिकल 13 के सब क्लॉज 1 में कहा गया है कि संविधान लागू होने से पहले अगर कोई भी रीति या कानून चल रहा था जो कि मौलिक अधिकारों को वायलेट करता है तो वो अपने आप ही शून्य हो जाएगा। इसके बाद आर्टिकल 13 के सब क्लॉज 2 की बात करें तो ये संसद या पार्लियामेंट पर बाउंडेशन लगाता है, मतलब पार्लियामेंट ऐसा कोई भी कानून नहीं बनाएगी जो कि मौलिक अधिकारों को वायलेट करे। इसके अलावा आर्टिकल 13 का सब क्लॉज 3 यहां पर डिफाइन किया गया है विधि शब्द को, मतलब जो संसद है वो कानून या विधि नहीं बना सकती जो कि वायलेट करे मौलिक अधिकारों को, उस विधि वर्ड को डिफाइन किया गया है 13 के सब क्लॉज 3 में। यहां पर बताया गया है कि संविधान संशोधन के माध्यम से भी मौलिक अधिकारों को वायलेट नहीं किया जा सकता, संविधान संशोधन भी विधि की डेफिनेशन के अंतर्गत आते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बाद में एक वर्डिक्ट में यह कहा था और डिफाइन किया था आर्टिकल 13 के सब क्लॉज 3 को। तो आर्टिकल 13 बाउंडेशन लगाता है कुछ चीजों पर, जैसे पार्लियामेंट पर बाउंडेशन लगा दी, विधि शब्द को परिभाषित कर दिया, और संविधान लागू होने के पहले कोई भी अगर ऐसा कानून चल रहा था जो कि फंडामेंटल राइट को वायलेट करता है तो वो आर्टिकल 13 के सब क्लॉज 1 के तहत अपने आप जीरो या शून्य हो जाएगा। तो आर्टिकल 12 पता चल गया आपको फंडामेंटल राइट का क्या कहता है, स्टेट को डिफाइन करता है। आर्टिकल 13 कुछ चीजों पर बाउंडेशन लगाता है। अब फंडामेंटल राइट जो है वो शुरू होते हैं आर्टिकल 14 से। आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल 35 तक 6 फंडामेंटल राइट दिए गए हैं भारतीय संविधान में। अब उनकी हम बात करते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहला संविधान में मौलिक अधिकार जो है वो है समानता का अधिकार। आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल 18 तक 5 आर्टिकल राइट टू इक्वलिटी के अंतर्गत काउंट किए जाते हैं, समानता के अधिकार। आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल 18 याद रखिएगा, ठीक है। अब इसमें से आर्टिकल 14 जो है वो बात करता है विधि के समक्ष समता की। अब विधि के समक्ष समता में दो चीजों को डिक्लेयर किया गया है। एक तो विधि के सामने या कानून के सामने हर व्यक्ति समान होगा, मतलब किसने कोई भी क्राइम किया हो कानून के नजरों में हर व्यक्ति एक जैसा होगा। तो विधि के समक्ष समता, इक्वलिटी बिफोर लॉ, ये हमने लिया है ब्रिटेन के संविधान से। कानून की नजर में सभी व्यक्ति एक समान होंगे, चाहे वो अमीर हो या गरीब या वो किसी भी पद पर हो, ठीक है ना। आर्टिकल 14 विधि के समक्ष समता की बात करता है। इसके अलावा एक और चीज इसमें इंक्लूड है, विधियों का समान संरक्षण, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। यहां पर है इक्वलिटी बिफोर ऑफ, बिफोर लॉ और यह है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ जो लिया गया है अमेरिकी संविधान से। यह बात करता है कि भाई अगर परिस्थितियां असमान है तो फिर कानून असमान व्यवहार कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल, एक आदतन अपराधी और उसने मर्डर किया और एक, एक व्यक्ति ने सेल्फ डिफेंस में मर्डर कर दिया, तो अब आप बताओ जो आदतन अपराधी उसको ज्यादा सजा दी जाएगी और जो सेल्फ डिफेंस वाला है उसको कम सजा दी जाएगी, क्योंकि उसके घर में रात में चोर घुस गया था तो बचाव में उसने उसका कत्ल कर दिया। अब यहां पर आप बोलो कि भाई फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल ले रहा हूं कि 7 साल सजा है मर्डर की, तो मर्डर तो दोनों केस में हुआ है, लेकिन यहां पर परिस्थिति असमान थी इसलिए व्यवहार भी कानून असमान करेगा। तो ये अमेरिका के संविधान से लिया है और विधि के समक्ष हर व्यक्ति समान है, ये हमने ब्रिटेन के संविधान से अडॉप्ट किया है। तो आर्टिकल 14 समानता के अधिकार में सबसे पहला आर्टिकल है आर्टिकल 14, ये बात करता है विधि के समक्ष समता की। थोड़ा फास्ट समझाया है क्योंकि हमको दूसरे भी टॉपिक कवर करना है, तो आर्टिकल पूछा जाता है इसलिए आप याद रखिए, विधि के समक्ष समता आर्टिकल 14। इसके बाद आता है समानता के अधिकार में आर्टिकल 15 मौलिक अधिकारों। यह कहता है कि पांच आधार पर देश में किसी भी नागरिक से भेदभाव नहीं किया जाएगा। पांच आधार कौन कौन से? धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग और जन्म स्थान। इन पांच आधार पर देश में किसी से भी कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता। आर्टिकल 15 ये प्रावधान करता है। इसके सॉरी इसके सब क्लॉज 2 में, मतलब आर्टिकल 15 का जो सब क्लॉज 2 है उसमें सड़क, रेल, दुकान जो पब्लिक प्लेसेस है वहां पर भेदभाव नहीं किया जाएगा किसी भी नागरिक से। आर्टिकल 15 के सब क्लॉज 3 में राज्य सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े लोगों के लिए प्रावधान कर सकता है, कानून बना सकता है, तो इसे आर्टिकल 15 का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। आर्टिकल 15 के सब क्लॉज 4 में एससी एसटी के लिए शैक्षणिक आरक्षण दिया गया है। शिक्षा में जो अनुसूचित जाति जनजाति को आरक्षण दिया जाता है वो आर्टिकल 15 के सब क्लॉज 4 में। तो ये आर्टिकल 15 का उल्लंघन है क्या? नहीं, क्योंकि साफ कह रहा है कि भाई आर्टिकल एससी एसटी को शैक्षणिक आरक्षण दिया जा सकता है और ये आर्टिकल 15 का उल्लंघन नहीं है। फिर आप बोलो सर जाति के आधार पर अभी तो आप बोल रहे हो भेदभाव नहीं होगा और यहाँ तो हो रहा है, क्योंकि जाति के आधार पर ही तो आरक्षण दिया जा रहा है। तो अनुसूचित जाति जनजाति को सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़ा होने के कारण आरक्षण दिया जा सकता है, तो ये दिया गया है, कंफर्म, ठीक है। तो ये आर्टिकल 15 का उल्लंघन नहीं है, ध्यान रखना। आर्टिकल 15 का सब क्लॉज 5 भी अनुसूचित जाति जनजाति के लिए विशेष प्रावधान करता है और आर्टिकल 15 का सब क्लॉज 6 103वें संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया है, जो कि जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है ईडब्ल्यूएस, उनको आरक्षण की बात करता है 10%, ठीक है, 103वें संविधान संशोधन के माध्यम से। मेन आर्टिकल याद रखिए, आर्टिकल 15 क्या कहता है कि राज्य किसी भी नागरिक से धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा। आगे बढ़िए, आर्टिकल 16 सरकारी नौकरियों में अवसर की समानता है, लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता, भेदभाव नहीं किया जाएगा, ठीक है, ये भी समानता का ही अधिकार। लेकिन जब इसके सब क्लॉजेस देखने जाएंगे ना हम, तो वहां भी सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े हुए लोगों को आरक्षण दिया जा सकता है, ये प्रावधान भारतीय संविधान में देखने को मिलता है, ठीक है। तो आर्टिकल 16 केवल आर्टिकल याद रखिए, हमारा काम हो जाएगा। फिर आते हैं आर्टिकल 17। आर्टिकल 17 की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो ये अस्पृश्यता का अंत करता है, छुआछूत के आधार पर जो भेदभाव है उसे पूरी तरह से खत्म करता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, नोट कर लीजिएगा। अस्पृश्यता का अंत भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में उल्लेखित है? तो आर्टिकल 17, ठीक है।
अस्पष्टता का अंत किया गया और इसी के चलते ही सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 आगे चलकर लाया गया। आपको तो आर्टिकल याद रखना है, आपका काम हो जाएगा। फिर समानता के अधिकार का सबसे आखिरी मतलब आर्टिकल 18, ये उपाधियों का अंत करता है। भारत के राज्य क्षेत्र में कोई भी व्यक्ति अपने नाम के आगे ऐसी उपाधियों को नहीं लगाएगा जिससे वो आम नागरिक से अलग दिखाई दे। ओके, जैसे अंग्रेजों के शासनकाल में दी जाती थी राय बहादुर, रॉबिन हुड, है ना, तो इस तरह की कोई भी उपाधि व्यक्ति अपने नाम के आगे भारत में नहीं लगा सकता। तो उपाधियों का अंत आर्टिकल 18 में किया गया है। टाइटल सारे खत्म किए गए हैं, नागरिक अपने नाम के आगे कोई भी उपाधि नहीं लगाएगा। लेकिन यहां पर सेना और शिक्षा के क्षेत्र में उपाधि दी जा सकती है। शिक्षा के क्षेत्र में पीएचडी क्या है, उपाधि है, है ना, डॉक्टरेट की उपाधि दी जाती है। और सेना के क्षेत्र में उच्च पदों पर जो गवर्नर, लेफ्टिनेंट जनरल वगैरह जो भी अलग-अलग उपाधियां हैं वो दी जा सकती है। अब आप बोलोगे सर उपाधियों का अंत कर दिया गया तो ये क्यों दी गई? क्योंकि इन सेक्टर में जो उपाधि है व्यक्ति अपनी योग्यता से प्राप्त करता है। तो सेना और शिक्षा के क्षेत्र में उपाधि दी जा सकती है, इसको छोड़कर हर उपाधि का अंत किया गया है आर्टिकल 18। तो ये पहला मौलिक अधिकार हो जाता है समानता का अधिकार। दूसरे मौलिक अधिकार पर आते हैं जो कि स्वतंत्रता का अधिकार है, आर्टिकल 19 से लेकर आर्टिकल 22 तक। स्वतंत्रता के अधिकार की बात करें तो सबसे पहले आर्टिकल 19, यह अधिकार देता है freedom of speech and expression, वाक स्वतंत्रता विषयक अधिकारों की स्वतंत्रता, बोलने की स्वतंत्रता, ठीक है। आर्टिकल 19(1 भारत के नागरिकों को छह प्रकार की स्वतंत्रता देता है। इसमें आर्टिकल 19 के 1 का सब क्लॉज है ए, ठीक है। आर्टिकल 19(1 क्या कहता है कि नागरिकों को छह प्रकार की स्वतंत्रता है आर्टिकल 19 के तहत। इसमें आर्टिकल 1 का सब क्लॉज ए, A B C D E F G ऐसे चलेगा। आर्टिकल 19 में छह ही स्वतंत्रता है, पहले सात थी ए से जी तक, लेकिन एक हटा दी गई है, वो अभी मैं आपको बताऊं। आज कितनी स्वतंत्रता याद रखिएगा, छह, ठीक है, आर्टिकल 19 में। आर्टिकल 19 के वन, नाइनटीन वन के सब क्लॉज ए में फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन, वाक अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, बोलने की स्वतंत्रता है। जो प्रेस की स्वतंत्रता या आरटीआई राइट टू इंफॉर्मेशन, वो इसी आर्टिकल के अंतर्गत नागरिकों को दिया गया, ठीक है। फिर आर्टिकल 19(1 का सब क्लॉज आता है बी, शांतिपूर्ण सम्मेलन करने का अधिकार है। व्यक्ति सम्मेलन कर सकते हैं शांतिपूर्ण, हथियार लेके ना करें, शांतिपूर्ण कर सकते हैं, मौलिक अधिकार है। आर्टिकल 19(1 का बी, दो हो गए। फिर आता है आर्टिकल 19(1 का सी, संघ बनाने की स्वतंत्रता, गुट बनाते हैं, आपने देखा संघ बनाने की स्वतंत्रता, आरएसएस क्या है, संघ है, तो इस तरह से।
ये हो गया तीसरा मौलिक अधिकार। आर्टिकल 19 वन का सब क्लॉज डी, भारत के राज्य क्षेत्रों में कहीं भी घूमने फिरने की स्वतंत्रता है। व्यक्ति जम्मू कश्मीर घूम रहा है, पश्चिम बंगाल घूम रहा है, महाराष्ट्र घूम रहा है, भले वो कहीं का भी रहने वाला, कोई रोक, भारत का नागरिक होना चाहिए, है ना। गुजरात में रहता है और वो कहीं भी घूम रहा है तो उसको कोई रोक सकता है क्या? नहीं। तो आर्टिकल 19 का सब क्लॉज डी, घूमने फिरने की स्वतंत्रता भारत के किसी भी राज्य क्षेत्र। आर्टिकल 19 वन के सब क्लॉज ई में भारत के राज्य क्षेत्र में कहीं भी निवास की स्वतंत्रता व्यक्ति को दी गई। अगर मैं दिल्ली में रहता हूँ, अब मुझे दिल्ली में नहीं रहना तो मैं गुजरात जाके रह लूँ, महाराष्ट्र जाके रह लूँ, तमिलनाडु रह लूँ, कोई रोक सकता है क्या? नहीं, क्योंकि मौलिक अधिकार है। कितने हो गए? पांच। आर्टिकल 19 वन के एफ में संपत्ति का अधिकार एक मौलिक अधिकार था, लेकिन अब इसे हटा दिया गया है। 44 अमेंडमेंट एक्ट किया गया था 1978 में और संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया और इसे एक लीगल राइट बनाया गया है, आर्टिकल 300 ए में शामिल किया गया। यह भी पूछा जाता है, ध्यान रखें। संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटाकर कहां पर शामिल किया गया? तो आर्टिकल 300 ए। ठीक है, तो ये खत्म हो गया, छठा था लेकिन ये अब खत्म हो गया। सातवां था हमारे पास, ये 44 बता चुका हूं मैं आपको। सातवां था व्यापार करने की स्वतंत्रता, 19 ए का सब क्लॉज जी, लेकिन अब जब ये हट गया तो ये छह ही बचे। व्यापार करने की स्वतंत्रता भारत के किसी भी क्षेत्र में आर्टिकल 19 वन के सब क्लॉज जी में एक मौलिक अधिकार है। कंफर्म? ठीक है। तो स्वतंत्रता के अधिकार का पहला आर्टिकल, उसके छह अधिकार, आर्टिकल 19 के छह मौलिक अधिकार आपको यहां पर समझ में आ गए। अब इसके बाद आता है आर्टिकल 20, स्वतंत्रता के अधिकार, अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। ये क्या है? तो तीन चीजों को एड्रेस किया गया है। सबसे पहला, कोई भी व्यक्ति तभी दोष सिद्ध ठहरा सकता है, ठहराया जा सकता है जब उसने किसी भी कानून का उल्लंघन किया हो, तब संबंधित अपराध के समय जो कानून लागू था उसके अकॉर्डिंग उसे सजा दी जाएगी। सर समझ नहीं आया। यहां पर कहा गया है जैसे 2010 तक मान लेते हैं कि हमने 2010 तक चोरी की सजा अधिकतम 6 माह थी और एक व्यक्ति ने चोरी कर ली 2010 में, एक कोई चोर है ए नाम का, इसने 2010 में चोरी कर ली। अब 2012-13 तक उसका केस चला कि यार इसको मतलब ये है कि नहीं गिल्टी। 2012 में गवर्नमेंट ने क्या किया कि चोरी की सजा को बढ़ाकर कर दिया 5 साल अधिकतम, ये अधिकतम है ना, दोनों ही अधिकतम थी, ये 5 साल कर दिया, पहले छह सब छह माह तक थी 2012 तक। चोर ने चोरी की है 2010 में, अब उसको कोर्ट ने फाइनल सजा सुनाई 2013 में। अब 2013 के समय तक फांसी की अधिकतम, सॉरी चोरी की अधिकतम सजा तो 5 साल थी, क्या उसको इस कानून के अकॉर्डिंग सजा दी जाएगी क्या? नहीं, पुराने कानून के अकॉर्डिंग, क्योंकि जब उसने चोरी की तब कानून अधिकतम 6 माह का था, तो जिस वक्त अपराध हुआ है उस वक्त जो कानून था उसके अकॉर्डिंग ही सजा दी जा सकती। पहली चीज समझ में आ गई।
इसके बाद थोड़ा सा क्लीन कर देता हूं मैं यहां पर। सेकंड, एक अपराध के लिए एक ही बार सजा दी जा सकती। चोरी के लिए छह महीने की जेल काट के आ गया, फिर उसको वापस उठा लिया कि तूने चोरी की थी ना, वो एक बार बोला भाई काट तो ली सजा, तो एक अपराध के लिए केवल एक ही बार सजा दी जा सकती। अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। और इसके अलावा खुद के विरुद्ध गवाही के लिए किसी को बाध्य नहीं किया जा सकता, हर व्यक्ति का मौलिक अधिकार, आर्टिकल 20। समझ में आया? अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। इसके बाद आर्टिकल 21 आता है। आर्टिकल 21, 21 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये है राइट टू लाइफ, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। भारत के राज्य क्षेत्र में किसी के भी शरीर, प्राणों को उसके शरीर से अलग नहीं किया जाएगा, उसका मौलिक अधिकार। अब आप बोलो सर फांसी तो देते ही गवर्नमेंट या कोर्ट, तो यहां पर एक लाइन और लिखिए, केवल विधि के तहत प्रक्रिया के आधार पर ही, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार ही वंचित किया जा सकता है, अन्यथा नहीं। तो फांसी देने का जो विधान है वो कानून है प्रॉपर, तो उसके अकॉर्डिंग प्राण लिए जा सकते, अन्य किसी भी तरीके से। याद रखना, जब देश में नेशनल इमरजेंसी भी डिक्लेयर होगी ना, तो आर्टिकल 20 और 21 कभी खत्म नहीं होते, ये मौलिक अधिकार हमेशा बने रहेंगे, 20 और 21। आर्टिकल 19 जो फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन देता है वो ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगा अगर नेशनल इमरजेंसी लगती है। 20 और 20 20 और 21 कभी भी खत्म नहीं होंगे। और <coughs> सॉरी, और अदर जो मौलिक अधिकार बचे हैं वो प्रेसिडेंट खत्म कर सकते हैं, ठीक है। तो आर्टिकल 21 भी समझ में आ गया। इसी में एक सब क्लॉज है 21 सब क्लॉज ए, यह है शिक्षा का अधिकार। 14 वर्ष तक के बच्चों को प्राथमिक और निःशुल्क शिक्षा का अधिकार उनका मौलिक अधिकार है। मूल संविधान में नहीं था, 86 अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से 2002 में 21 ए को संविधान में जोड़ा गया था, मौलिक अधिकार बनाया गया शिक्षा के अधिकार को 14 वर्ष तक के बच्चों को। समझ में आ गया? 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार उनका मौलिक अधिकार है। फिर आता है आर्टिकल 22। आर्टिकल 22 स्वतंत्रता के अधिकार का सबसे लास्ट आर्टिकल है, दो मौलिक अधिकार हो जाएंगे हमारे, ठीक है। आर्टिकल 22 क्या कहता है? कुछ दशाओं में गिरफ्तारी से संरक्षण। आर्टिकल 22 क्या कहता है? किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया तो वो उसका कारण पूछेगा, उसका मौलिक अधिकार है, कारण पूछ सकता है। जिस व्यक्ति को गिरफ्तार करते हैं 24 घंटे के अंदर उसको कोर्ट में पेश करना पड़ेगा, यह उसका मौलिक अधिकार। यदि ऐसा प्रतीत होता है कि कोई व्यक्ति अपराध करने वाला है तो उसे पहले भी गिरफ्तार किया जा सकता है, याद रखना, ठीक है ना। कोई व्यक्ति अगर अपराध करने वाला है तो उसको पहले भी गिरफ्तार किया जा सकता है।
आ, क्योंकि संभावना है कि वो अपराध कर सकता है, ठीक है, लेकिन फिर भी अगर उसने अपराध नहीं किया है तो उसे सजा नहीं दी जा सकती, ठीक है ना। तो यहां पर आर्टिकल 22 क्या कहता है, कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण है। आर्टिकल 22 के तहत स्वतंत्रता के अधिकार के तहत यह मौलिक अधिकार दिया गया। फिर आता है आर्टिकल 23 और 24। यह है तीसरा मौलिक अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, ठीक है। शोषण के विरुद्ध अधिकार की अगर हम यहां पर बात करते हैं तो दो आर्टिकल इसमें इंक्लूड किए जाते हैं, आर्टिकल 23 और आर्टिकल 24, शोषण के विरुद्ध अधिकार, ठीक है। यहां पर सबसे पहला है आर्टिकल 23। आर्टिकल 23 की बात करें तो मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम का प्रतिषेध, ठीक है। व्यक्ति को खरीदा बेचा नहीं जा सकता, ये उसका मौलिक अधिकार है, और जबरदस्ती उससे बंधुआ मजदूरी नहीं करवाई जा सकती, ठीक है ना। कोई भी काम उससे जबरदस्ती नहीं करवाया जाएगा, दुर्व्यापार और बलात् श्रम से प्रतिषेध। आर्टिकल 24 आता है। आर्टिकल 24 शोषण के विरुद्ध बालकों को अधिकार देता है, बालकों के नियोजन में प्रतिषेध करता है, ठीक है। जो बच्चे हैं, जो माइनर हैं, उनको जोखिम भरे कामों में नहीं लगाया जा सकता, यह उनका मौलिक अधिकार है। आपने देखा होगा अधिकतर कारखानों में लिखा रहता है बाल श्रम प्रतिषेध। क्यों? क्योंकि बालकों का मौलिक अधिकार, ध्यान रखना, इसके लिए कानून बने हैं प्रॉपर। अगर कोई बच्चे से का-, काम करवाता है, माइनर से काम कराता है, अपने यहाँ पर जोखिम भरा काम कराता है, तो फिर उस पर कानून एक्शन ले सकता है। तो ये दो मौलिक अधिकार शोषण के विरुद्ध अधिकार है, आर्टिकल 23 और आर्टिकल 24। कितना मौलिक अधिकार हो गए? तीन, ठीक है। कोई बच्चा अगर 14 वर्ष से कम है तो वो कहीं भी काम नहीं कर सकता, ये भी प्रावधान है, क्योंकि 14 वर्ष तक के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा का अधिकार आर्टिकल 21 ए के तहत उनका मौलिक अधिकार। फिर आता है आर्टिकल 25 से 28 तक चौथा मौलिक अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। चार आर्टिकल इंक्लूड किए जाते हैं, आर्टिकल 25 से आर्टिकल 28। आर्टिकल 25 क्या कहता है? तो हर व्यक्ति को अपने धर्म को मानने का अधिकार देता है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है ना। तो क्या कहता है? अंतःकरण और धर्म को अबाध रूप से मानने, उसके अनुसार आचरण करने और प्रचार करने का अधिकार हर व्यक्ति का मौलिक अधिकार। एक हिंदू है, वो कलावा बांधे, टीका लगाए, कोई इसको रोक सकता है क्या? नहीं, क्योंकि वो धर्म का आचरण कर रहा है। भागवत बिठा रहा है तो वो धर्म का प्रचार कर रहा है। मुस्लिम है ना, उनके धर्म के जो भी स्पिरिचुअल्स हैं, जो भी उनके धर्म की मान्यता है, वो मान सकते हैं, कोई रोक सकता है। ईसाई उनके धर्म, संडे को चर्च जाना है, मुस्लिम शुक्रवार को मस्जिद जाना है, तो उनको कोई रोक सकता है क्या? नहीं रोक सकता। क्यों? क्योंकि हर व्यक्ति का, हर नागरिक का अधिकार है आर्टिकल 25 के तहत धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। धर्म को निर्बाध रूप से मानने, उसके अनुसार आचरण करने और धर्म का प्रचार करने का अधिकार हर व्यक्ति का मौलिक अधिकार है।
फिर आता है, ये हो गया आर्टिकल 26, ये क्या कहता है? धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता हर व्यक्तियों को देता है आर्टिकल 26 के तहत। आर्टिकल 27 की बात करें तो किसी विशिष्ट धर्म की अभिवृद्धि के लिए कर के समुदाय के बारे में आ, स्वतंत्रता देता है आर्टिकल 27। कितना हो गए? तीन। यहां पर डायरेक्ट आर्टिकल ही बता रहा हूं क्योंकि आर्टिकल ही डायरेक्ट पूछे जाते हैं। आर्टिकल 25 यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट है। सिख धर्म में जो पगड़ी पहनते हैं और जो कटार रखते हैं, है ना, वो स्वतंत्रता भी उनकी आर्टिकल 25 की ही स्वतंत्रता। ठीक है, 25 हो गया, 26 हो गया, 27 हो गया। 28 की बात करते हैं तो कुछ शिक्षा संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना में उपस्थित होने का अधिकार, यह मौलिक अधिकार है चौथा धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार के तहत। फिर आता है हमारे पास संस्कृति व शिक्षा का अधिकार। दो आर्टिकल इसमें इंक्लूड किए जाते हैं और दोनों माइनॉरिटीज के लिए ही प्रावधान करते हैं स्पेशली, आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30। क्या कहते हैं? आर्टिकल 29 अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण करता है, और आर्टिकल 30 की बात करें तो शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन का अधिकार अल्पसंख्यकों को देता है। ठीक है, मदरसे जो मुस्लिम धर्म में चलते हैं, अगर कभी क्वेश्चन ऐसा आता है किस धर्म के तहत, किस आर्टिकल के तहत दिया गया मौलिक अधिकार है, तो आर्टिकल 30 के तहत दिया गया मौलिक अधिकार। तो आर्टिकल 29 अल्पसंख्यक वर्गों के का संरक्षण का प्रावधान करता है और आर्टिकल 30 शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन का अधिकार अल्पसंख्यकों को देता है। कितने हो गए मौलिक अधिकार? पांच। छठा मौलिक अधिकार संवैधानिक उपचारों का अधिकार है। ठीक है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, right to constitutional remedies, article 32। एक आर्टिकल इसमें इंक्लूड किया जाता है आर्टिकल 32। ठीक है, आर्टिकल 32 की अगर हम यहां पर बात करते हैं, स्पेशली सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला आर्टिकल है, इसकी अगर हम बात करें तो ये सुप्रीम कोर्ट को पावर देता है मौलिक अधिकारों के उल्लंघन पर रिट जारी करने की शक्ति देता है, सुप्रीम कोर्ट को पावर देता है। क्या है? देखिए, आपको पांच मौलिक अधिकार दे दिए, लेकिन जब तक उनको प्रोटेक्ट करने के लिए कोई जिम्मेदार संस्था ही ना हो, रिस्पॉन्सिबल संस्था ही ना हो, उन मौलिक अधिकारों का कोई काम नहीं। इसलिए आर्टिकल 32 में सुप्रीम कोर्ट मौलिक अधिकारों के उल्लंघन पर पांच प्रकार की रिट जारी कर सकती। कितने प्रकार की? पांच प्रकार की। कौन कौन सी? शॉर्ट में बता रहा हूं, डिटेल में मैंने आपको कोर्स में पूरा पढ़ाया है। एसएससी की टारगेट बैच आपके लिए Root एप्लीकेशन पर अवेलेबल है, वहां पर एक एक चीज को मैंने बहुत ही अच्छे से डिस्क्राइब किया है। आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप वो बैच ज्वाइन कर सकते हैं, Root एप्लीकेशन पर आपके लिए अवेलेबल है रेलवे की टारगेट बैच, आप उसे ज्वाइन कर लीजिए। चलिए, तो पांच रिट कौन सी है? तो बंदी प्रत्यक्षीकरण, ठीक है।
परमादेश, अधिकार प्रच्छा, प्रतिषेध और उत्प्रेषण, ठीक है, इसे हेबियस कॉर्पस कहा जाता है, तो इसको सही कर लेना। बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, अधिकार प्रच्छा, प्रतिषेध और उत्प्रेषण, ये पांच प्रकार की रिट जारी कर सकती है कौन? सुप्रीम कोर्ट, आर्टिकल 32 के तहत मौलिक अधिकारों के उल्लंघन, ठीक है ना। अब यहां पर यह चीज समझिएगा कि सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 32 के तहत पांच रिट जारी कर सकता है और हाई कोर्ट की बात करें तो ये आर्टिकल 226 के तहत मौलिक अधिकारों के उल्लंघन पर रिट जारी कर सकता है। ये हाई कोर्ट का पावर है आर्टिकल 226 के तहत और सुप्रीम कोर्ट के रिट जारी करने की शक्ति आर्टिकल 32 के तहत उल्लेखित है। तो इस तरह से ये छह मौलिक अधिकार है भारतीय संविधान में। यही आर्टिकल बार बार रिपीट होते हैं। तो आर्टिकल 12 से लेकर 32 तक के आर्टिकल यहां पर मैंने आपको बताए। 33, 34, 35 नहीं पूछा जाता तो यहां पर हम उन्हें डिस्कस नहीं कर रहे। ओके, तो ये हो गया हमारा सबसे पहला मौलिक अधिकार। इसके बाद हम बात करेंगे पार्लियामेंट की। इसके बाद आगे आ जाते हैं और यहां पर बात करते हैं पार्लियामेंट की। देखिए पार्लियामेंट की बात करें तो आपको तीन आर्टिकल यहां पर स्पेशली याद रखना चाहिए, आर्टिकल 79, आर्टिकल 80 और आर्टिकल 81। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 79 संसद के बारे में प्रावधान करता है, पार्लियामेंट के बारे में बताता है। आर्टिकल 80 की बात करें तो इसमें राज्यसभा का उल्लेख किया गया है और आर्टिकल 81 में लोकसभा का उल्लेख किया गया है। ओके, तो आर्टिकल 79 कहता है कि भारत की एक संसद होगी जो कि प्रेसिडेंट, लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर बनती है। पार्लियामेंट के दो हाउस है, एक है लोकसभा और एक है राज्यसभा। प्रेसिडेंट पार्लियामेंट के किसी भी हाउस का मेंबर नहीं होता, लेकिन फिर भी वो संसद का अभिन्न अंग होता है, क्योंकि बिना प्रेसिडेंट के सिग्नेचर के कोई भी बिल कानून नहीं बनेगा। और जब कोई बिल कानून नहीं बनेगा तो पार्लियामेंट का अस्तित्व खत्म, क्योंकि उसका काम ही लॉ बनाना है। तो इसलिए पार्लियामेंट आर्टिकल 79 में उल्लेखित है, लोकसभा और राज्यसभा इसके दो हाउस है और प्रेसिडेंट इसका तीसरा अभिन्न अंग माना जाता है। अब यहां पर लोकसभा और राज्यसभा की बात करें तो जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 80 में लोकसभा और आर्टिकल 81 में राज्यसभा से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। इसमें से लोकसभा लोअर हाउस कहलाता है, निचला सदन कहलाता है, और राज्यसभा अपर हाउस कहलाता है, उच्च सदन कहलाता है। यहां पर ऐसा क्यों? तो देखिए लोकसभा एक अस्थायी सदन है, मतलब इसका अधिकतम कार्यकाल जो है वो पांच साल का है।
पहले कभी भी डिसॉल्व हो सकती है, लेकिन मैक्सिमम इसका कार्यकाल पांच साल का होता है। तो मेंबर का कार्यकाल भी लोकसभा में अधिकतम पांच साल का होता है। राज्यसभा की बात करें तो ये एक स्थायी सदन है, मतलब जब से ये गठित हुआ है 1952 के बाद, तब से ये लगातार चलता आ रहा है, मतलब स्थायी सदन है। लेकिन इसके मेंबर के कार्यकाल की बात करें तो उनका कार्यकाल छह साल का होता है। हर दो साल में वन अपॉन थर्ड सीटों पर राज्यसभा में चुनाव होते हैं, तो एक मेंबर का कार्यकाल राज्यसभा में हो जाता है छह साल और लोकसभा में यह कार्यकाल अधिकतम पांच साल का है। अब आप समझिए ये अमर है हमेशा के लिए, इसलिए ये उच्च सदन है और लोकसभा को कहा जाता है निम्न सदन। अब बात करते हैं राज्यसभा की। तो आर्टिकल 80 में राज्यसभा की संरचना दी गई है और बताया गया है कि भारत में राज्यसभा की अधिकतम सीटें 250 है। इन 250 सीटों में से 238 सीट इलेक्टेड सीटें हैं, जहां से निर्वाचित होकर सदस्य आएंगे, और 12 सीटों पर प्रेसिडेंट व्यक्तियों को नॉमिनेट कर सकते हैं। ये व्यक्ति जो कि 12 सीटों पर नॉमिनेट होंगे, चार अलग-अलग सेक्टर या क्षेत्रों में योगदान देने वाले होंगे, जिनकी अभी हम बात करेंगे। तो प्रेसिडेंट जो 12 सदस्यों को नॉमिनेट कर सकते हैं राज्यसभा में, वो साहित्य, कला, विज्ञान और समाज सेवा मतलब सोशल सर्विस के क्षेत्र से आए हुए लोग होते हैं। इन क्षेत्रों में काम करने वाले 12 लोगों को प्रेसिडेंट राज्यसभा में मनोनीत कर सकते हैं। ये प्रावधान इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 80 के सब क्लॉज 3 में देखने को मिलता है। हम आर्टिकल 80 भी याद रखेंगे तो हमारा काम हो जाएगा। कंफर्म। तो राज्यसभा में 12 मेंबर अपॉइंट किए जा सकते हैं, प्रेसिडेंट के द्वारा नॉमिनेट किए जा सकते हैं। लोकसभा में ये नॉमिनेटेड मेंबर 2 थे एंग्लो इंडियन सीट पर, जो कि अब खत्म हो चुके हैं। 104 अमेंडमेंट एक्ट किया गया था और इसके द्वारा एंग्लो इंडियन सीटें लोकसभा में खत्म हो गई। तो अब प्रेसिडेंट किसी भी मेंबर को लोकसभा में नॉमिनेट नहीं कर सकते, केवल राज्यसभा में 12 मेंबर नॉमिनेट कर सकते हैं प्रेसिडेंट। राज्यसभा का गठन 3 अप्रैल 1952 में हुआ था और इसकी पहली बैठक हुई थी 13 मई उन्नीस सौ बावन में। ठीक है ना, कैजुअल सी इंफॉर्मेशन है, याद रखिए। तो 12 मेंबर प्रेसिडेंट ने नॉमिनेट कर दिए और 238 सीट पर जो कि राज्य और यूनियन टेरिटरी से आती है, यहां से सदस्य निर्वाचित होकर आएंगे। लेकिन राज्यसभा का चुनाव भी अप्रत्यक्ष रूप से होता है, इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है। आम नागरिक राज्यसभा के इलेक्शन में वोट नहीं डालता। नागरिकों के द्वारा चुने गए एमएलए या विधायक राज्यसभा की सीटों पर मतदान करते हैं। तो इस तरह से ये इनडायरेक्ट इलेक्शन है, 238 सीट पर और 12 सीट हो जाती है नॉमिनेट सीट प्रेसिडेंट के द्वारा।
अब बात आती है कि संसद सदस्य के लिए योग्यता संविधान के किस आर्टिकल में है। तो संसद सदस्य बनने के लिए योग्यता इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 84 में उल्लेखित है। 84 में राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए क्या योग्यता चाहिए इसका भी उल्लेख है, और लोकसभा का सदस्य बनने के लिए क्या योग्यता चाहिए इसका भी उल्लेख है। तो ऑल ओवर पार्लियामेंट में दोनों हाउसेस की योग्यता का उल्लेख आर्टिकल 84 में दिया गया है। हम राज्यसभा की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे राज्यसभा की। राज्यसभा में अगर किसी भी व्यक्ति को मेंबर बनना है, इलेक्ट होकर आना है, नॉमिनेट होकर आना है, तो कुछ उसको क्वालिफिकेशन चाहिए होगी, कुछ योग्यताएं चाहिए होगी। जैसे फर्स्ट जो कि बेसिक है, भारत का नागरिक हो। सेकंड जो सबसे ज्यादा पूछा जाता है, कम से कम 30 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो। राज्यसभा में सदस्यता लेने के लिए न्यूनतम 30 वर्ष की आयु, आयु होना अनिवार्य है किसी भी व्यक्ति की। राज्यसभा एक स्थायी सदन है जो कि कभी भी भंग नहीं की जा सकती, डिसॉल्व नहीं की जा सकती। ठीक है, स्थायी सदन है लेकिन इसके सदस्यों का कार्यकाल 6 साल का होता है। वन अपॉन थर्ड मेंबर हर 2 साल बाद रिटायर होते हैं और इस तरह से एक सीट पर चुनाव होने में 6 साल लगता है, तो सदस्य का कार्यकाल हो जाता है 6 साल। अब आपको पता है राज्यसभा का जो सभापति होता है ना, एक्चुअल में वो उपराष्ट्रपति के रूप में चुना जाता है। उपराष्ट्रपति बाय डिफॉल्ट राज्यसभा के सभापति होते हैं। अब अगर हम राज्यसभा के अदर मेंबर की बात करें तो हमें पता चलता है डिप्टी चेयरमैन के बारे में, उपसभापति के बारे में। तो राज्यसभा के उपसभापति का निर्वाचन राज्यसभा के ही सदस्यों के मध्य में से किया जाता है और यह प्रावधान आर्टिकल 89 में देखने को मिलता है। राज्यसभा के उपसभापति या सभापति कैसे आएंगे, यह आर्टिकल 89 में उल्लेखित है और यहीं पर पता चलता है कि उपसभापति जो राज्यसभा के मेंबर है उनमें से ही बहुमत के द्वारा चुने जाएंगे। जब वाइस, जब सभापति प्रेसिडेंट के रूप में काम करते तो वो उपसभापति के रूप, आ, जब सभापति मतलब उपराष्ट्रपति है ना, सभापति ही उपराष्ट्रपति है, तो जब राज्यसभा के सभापति प्रेसिडेंट के रूप में काम करते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है अगर प्रेसिडेंट अपने पद पर नहीं है तो वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट का पद संभालते। तो जब वाइस प्रेसिडेंट ने प्रेसिडेंट का पद संभाला तो कार्यवाहक रूप से, तो ऐसी कंडीशन में वो सभापति के रूप में काम नहीं कर सकते, तब सभापति की सीट संभालेंगे उपसभापति। ओके, उपसभापति का कार्यकाल भी छह साल का होता है क्योंकि वो राज्यसभा के मेंबर है। लेकिन उपराष्ट्रपति, जब हम आगे पढ़ेंगे राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति को तो सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। उपराष्ट्रपति क्योंकि बाय डिफॉल्ट सभापति है तो सभापति कभी भी राज्यसभा का मेंबर नहीं है, इसलिए सभापति या फिर वाइस प्रेसिडेंट का कार्यकाल पांच साल का होता है।
अब आप बोलोगे सर सभापति, अभी तो आप बोल रहे थे राज्यसभा के सदस्य छह साल तक अपने पद पर रहते, लेकिन आप समझिए सभापति राज्यसभा का मेंबर नहीं है क्योंकि वो उपराष्ट्रपति के रूप में चुन के आया है, ठीक है ना। तो उनका कार्यकाल, सभापति या उपराष्ट्रपति का कार्यकाल पांच साल का होता है, लेकिन उपसभापति का कार्यकाल छह साल का होगा, ठीक है ना। अगर उपसभापति को अपना पद छोड़ना है बीच में तो वो सभापति को अपना इस्तीफा देकर अपना पद छोड़ देगा, ठीक है। चल इसके बाद आते लोकसभा की बात करते तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 81 लोकसभा की संरचना की बात करता है, और इसमें हमको पता चलता है कि लोकसभा का जो इलेक्शन है डायरेक्ट होता है। आपको पता है अभी लोकसभा के इलेक्शन चल रहे हैं, अठारहवीं लोकसभा के इलेक्शन, जिसमें हम और आप वोट देंगे, सही है, अठारहवीं लोकसभा के इलेक्शन है। यहां पर चुनाव जो होता है लोकसभा का, ये प्रत्यक्ष चुनाव है, डायरेक्ट इलेक्शन है। लोकसभा में अधिकतम संख्या 550 है वर्तमान में, वैसे कुछ समय पहले तक पांच सौ बावन थी, लेकिन दो एंग्लो इंडियन सीट 104वें संविधान संशोधन के माध्यम से हटा दी गई है, तो अब अधिकतम संख्या हो जाती है लोकसभा की 550, ठीक है ना। लोकसभा के सदस्यों का वर्गीकरण देखें तो फुल स्टेट से 530 सीटें आती है और यूनियन टेरिटरी से लोकसभा में आती है 20 सीटें, तो टोटल 550 सीटों पर डायरेक्ट इलेक्शन होता है। आपको ये चीज समझना चाहिए, ठीक है ना। तो अधिकतम लोकसभा की सीटें कितनी हो गई, 550, ठीक है। 84 अमेंडमेंट एक्ट किया गया था 2001 में, और इसमें कहा गया था कि लोकसभा और जो राज्यों की विधानसभाएं उनकी सीट 2026 तक वैसी की वैसी रखी जाएगी। 2026 तक लोकसभा और राज्य की विधानसभा की सीटों का परिसीमन नहीं किया जाएगा। यह प्रावधान किया गया था 2001 में चौरासीवें संविधान संशोधन के द्वारा। अब परिसीमन होगा 2026 के बाद जनगणना में, और हो सकता है ए, वन नेशन वन इलेक्शन को भी जनगणना के बाद लागू किया जाए, सीटों के परिसीमन के बाद लागू किया जाए, सही है। लेकिन परिसीमन 2026 तक लोकसभा की सीटों में चेंज नहीं करेंगे और राज्य की विधानसभा की सीटों में भी चेंज नहीं करेंगे। ये 84 अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा 2001 में प्रावधान किया गया था। यहां पर लोकसभा के बारे में कैजुअली फैक्ट आपको यह पता होना चाहिए कि लोकसभा जो सबसे पहली लोकसभा का कार्यकाल है वो 17 अप्रैल 1952 से लेकर 4 अप्रैल 1957 तक चला था, जिसमें प्रधानमंत्री कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। पहली लोकसभा की जो पहली बैठक हुई थी वो 13 मई 1952 को हुई थी। वर्तमान लोकसभा 17वीं लोकसभा है 2019 से 2024 तक, और अब जो इलेक्शन हो रहे हैं वो 18वीं लोकसभा के इलेक्शन है। कंफर्म? तो अब जो इलेक्शन हो रहे हैं याद रखिएगा ये 18वीं लोकसभा के इलेक्शन है।
और सत्रहवीं लोकसभा अभी तक चल रही थी, ठीक है। चलिए, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए योग्यताएं अगर हम देखने जाते हैं तो संविधान का आर्टिकल 84 संसद सदस्य के लिए योग्यता की बात करता है, तो लोकसभा राज्यसभा दोनों के लिए योग्यता की बात यही की गई है, ठीक है। लोकसभा का सदस्य होने के लिए कम से कम 25 वर्ष की आयु व्यक्ति पूरी कर चुका हो। योग्यता की बात करें तो भारत का नागरिक हो, ये तो कैजुअली सब में कॉमन है, लेकिन यहां पर मिनिमम एज होना चाहिए लोकसभा का सदस्य बनने के लिए 25 वर्ष और राज्यसभा में 30 वर्ष, है ना, ठीक है। लोकसभा का सदस्य का चुनाव कैसे होता है? तो गुप्त मतदान के द्वारा वयस्क मताधिकार के आधार पर 18 वर्ष से ऊपर का कोई भी व्यक्ति लोकसभा के इलेक्शन में वोट दे सकता है अगर वो इंडियन सिटीजन हो। ये वयस्क जो वयस्कता के आधार पर मताधिकार मिला है, ये आर्टिकल 326 में उल्लेखित है। संविधान के आर्टिकल 326 में वयस्क मताधिकार की बात की गई है, ठीक है। मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है, ठीक है ना। ये प्रावधान हमें भारतीय संविधान में देखने को मिलता है आर्टिकल 75 के सब क्लॉज 3 में, और इसमें कहा गया है कि मंत्रिपरिषद काउंसिल ऑफ मिनिस्टर सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। अगर वो पूछे किसके प्रति उत्तरदायी होती है मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से, तो पार्लियामेंट, राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति, कोई भी ऑप्शन आ जाए तो पूरी पार्लियामेंट लगाकर मत, लगाकर मत आना, केवल लोकसभा के प्रति काउंसिल ऑफ मिनिस्टर सामूहिक रूप से उत्तरदायी है, ठीक है। प्रधानमंत्री के परामर्श के आधार पर राष्ट्रपति लोकसभा को टाइम से पहले ही भंग कर सकते हैं। अगर मंत्रिपरिषद या प्रधानमंत्री लिख के दे दे प्रेसिडेंट को कि लोकसभा को डिसॉल्व कर दो, तो आर्टिकल 85 का यूज करके प्रेसिडेंट टाइम से पहले 5 साल से पहले भी लोकसभा को डिसॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो लोकसभा का कार्यकाल आपको वहीं पर मैंने आपको बता दिया था, अधिकतम कार्यकाल है 5 वर्ष, समय से पहले भी डिसॉल्व हो सकती है, यह अधिकतम कार्यकाल है, मिनिमम की बात नहीं की गई, ठीक है ना। अगर लोकसभा का कार्यकाल चल रहा है और किसी भी सीट पर किसी व्यक्ति की जो इलेक्टेड मेंबर है, एमपी है लोकसभा का, उसकी मृत्यु हो जाती है, तो नेशनल इलेक्शन कमीशन उस सीट पर 6 माह के अंदर, जब रिक्त हुई है उससे 6 माह के अंदर उपचुनाव करवाएगा। लेकिन जो नया सदस्य चुनकर आएगा उस सीट पर, वो तब तक ही सदस्य रहेगा जब तक लोकसभा का कार्यकाल है, है ना। ऐसा नहीं कि वो फॉर एग्जाम्पल 5 साल के लिए चुनाव होता है, मान लेते हैं 2019 में चुनाव हो गया, कोई भी एक्स वाई जेड सीट है भारत में और उस सीट पे कोई व्यक्ति ए नाम का जीत कर आया, 2021 में उस व्यक्ति की मृत्यु हो गई इसकी, तो अब इस सीट पर 2021 में 6 महीने के अंदर उनकी मृत्यु हुई, खाली हुआ, 6 महीने के अंदर उस सीट पर नेशनल इलेक्शन कमीशन उपचुनाव कराए। अब मान लेते हैं इस सीट पर 2021 में बी व्यक्ति वापस चुनकर आया, तो ये व्यक्ति क्योंकि 2019 से अब अगला चुनाव 2024 में होना है, क्योंकि लोकसभा का कार्यकाल पांच साल का ही अधिकतम। तो ये व्यक्ति ऐसा नहीं है कि पांच साल अपने पूरे करेगा और 2026 तक रहेगा, नहीं, ये केवल चुनाव तक, जब तक लोकसभा का कार्यकाल है तब तक ही अपने पद पर बना रहेगा। ठीक है, यहां पर बात आती है लोकसभा के अध्यक्ष के बारे में। तो लोकसभा का अध्यक्ष, देखिए राज्यसभा का सभापति राज्यसभा का मेंबर नहीं होता क्योंकि वो उपराष्ट्रपति, ठीक है, लेकिन लोकसभा का अध्यक्ष लोकसभा का सदस्य होता है। ठीक है, लोकसभा के मेंबर अपने बीच में से ही बहुमत के द्वारा लोकसभा के अध्यक्ष को चुनते हैं, ध्यान रखना। लोकसभा के सदस्य चुन के आ गए। अब जब पहली बैठक होती है नई लोकसभा की, तो वह सदस्य अपने बीच में से एक अध्यक्ष का चुनाव करते हैं बहुमत के आधार पर, सिंपल मेजोरिटी से, तो लोकसभा का अध्यक्ष चुना जाता है। लेकिन याद रखना, वो लोकसभा का जो अध्यक्ष है अपने पद की शपथ लोकसभा के सदस्य के रूप में ही ले रहा है, क्योंकि वो तो मेंबर ऑफ लोकसभा है ही ना। ठीक है, तो अध्यक्ष के रूप में चुन लिया जाता है। अगर बहुमत से लोकसभा के सदस्य ऐसा प्रस्ताव पारित कर देते हैं तो किसी भी व्यक्ति को लोकसभा के सदस्य को अध्यक्ष चुना जा सकता है। काफी सारे पावर है, जैसे कोई भी बिल मनी बिल है, इस बात का फैसला लोकसभा अध्यक्ष करता है। दल बदल के आधार पर किसी को भी निर्योग्य घोषित करने का अधिकार भी लोकसभा स्पीकर हो। संयुक्त अधिवेशन, ज्वाइंट सेशन, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 108 में संयुक्त अधिवेशन की बात की गई। संयुक्त अधिवेशन प्रेसिडेंट मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर बुलाते हैं। किसी बिल पर जब दोनों हाउसेस की सहमति नहीं बन रही और बिल को पास करवाना है, तब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर प्रेसिडेंट को लिख के देगी कि आप ज्वाइंट सेशन बुला लो आर्टिकल 108 के तहत। तो आर्टिकल 108 में ज्वाइंट सेशन दिया गया है, संयुक्त अधिवेशन है, प्रेसिडेंट बुलाते हैं। बुलाता कौन है? प्रेसिडेंट। लेकिन अगर क्वेश्चन आता है कि संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है, तो वो लोकसभा स्पीकर करते हैं, ध्यान रखना। ठीक है ना। तो यहां पर यह समझ में आ गया। संविधान के आर्टिकल 93 के अनुसार लोकसभा स्वयं ही अपने सदस्यों में से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष का चुनाव करेगी। जैसे राज्यसभा के सभापति और उपसभापति की बात आर्टिकल 89 में की गई है, वैसे ही लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की बात आर्टिकल 93 में उल्लेखित है। लोकसभा का अध्यक्ष तो आपको पता चल गया। इसी तरह से सेम प्रोसीजर से लोकसभा के मेंबर्स के बीच में से ही लोकसभा का उपाध्यक्ष भी चुना जाता है, डिप्टी स्पीकर भी चुना जाता है। लोकसभा उपाध्यक्ष, जब लोकसभा अध्यक्ष अपने पद पर नहीं होगा तो फिर लोकसभा उपाध्यक्ष लोकसभा की अध्यक्षता करेगा। अगर अध्यक्ष नहीं है तो, तो उपाध्यक्ष लोकसभा की अध्यक्षता करेगा। लोकसभा के अध्यक्ष को अगर अपना पद छोड़ना है तो वो अपना त्यागपत्र देगा उपाध्यक्ष को, और अगर उपाध्यक्ष को अपना पद छोड़ना है तो ये अपना इस्तीफा देगा अध्यक्ष को। एक दूसरे को इस्तीफा देकर अपना पद छोड़ सकते हैं। हटाना हो तो जैसे चुना गया है दोनों को वैसे की वैसे हटाया जा सकता है। लोकसभा के सदस्यों में से बहुमत के द्वारा अध्यक्ष को भी चुना गया और उपाध्यक्ष को भी चुना गया, तो सेम लोकसभा के सदस्य बहुमत के द्वारा प्रस्ताव पास करके अध्यक्ष को भी हटा सकते हैं और उपाध्यक्ष को भी हटा सकते हैं, लेकिन चौदह दिन पहले इनको सूचना देनी होगी। ठीक है, चौदह दिन पहले सूचना देकर लोकसभा के सभी सदस्य बहुमत के आधार पर प्रस्ताव पास करके अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को उनके पद से हटा सकते हैं। और अगर इनको इस्तीफा देना है तो एक दूसरे को अपना इस्तीफा देकर अपना पद छोड़ सकते हैं। ठीक है, किसी भी विधेयक पर दोनों सदनों में मतभेद होने पर प्रेसिडेंट दोनों हाउसेस का संयुक्त अधिवेशन या ज्वाइंट सेशन बुला सकते हैं आर्टिकल 108 के तहत। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। संविधान में संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान किस आर्टिकल में है? आर्टिकल 108। बुलाता कौन है? प्रेसिडेंट, मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर। लेकिन संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा स्पीकर करता है। ठीक है ना। तो लोकसभा की शक्तियां और कार्य की बात करें तो वित्तीय शक्तियां हमें यहां पर देखना चाहिए। भारतीय संविधान में वित्तीय शक्ति सबसे ज्यादा लोकसभा के पास ही, स्पेशली धन विधेयक। ऐसा कोई भी बिल है जो कि वित्त या धन की बात करता तो उस पर पूरा पावर लोकसभा के पास आ जाता। आर्टिकल 109 में धन विधेयक की प्रक्रिया के बारे में उल्लेख किया गया है। आर्टिकल 109 और आर्टिकल 110। आर्टिकल 109 में धन विधेयक की प्रक्रिया, मनी बिल की प्रक्रिया है, और 110 में मनी बिल की परिभाषा दी गई धन विधेयक। अब आर्टिकल 109 क्या कहता है पता है? क्योंकि प्रक्रिया है ना, तो ये कहता है अगर कोई बिल मनी बिल है, पहले तो याद रखना कोई बिल मनी बिल है इस बात का फैसला भी लोकसभा स्पीकर करता है, ठीक है। और मनी बिल हमेशा लोकसभा में ही प्रस्तुत किया जा सकता है, राज्यसभा में नहीं लाया जा सकता। लोकसभा में सिंपल मेजोरिटी से पास होने के बाद इसको भेजा जाता है राज्यसभा। अब राज्यसभा को मनी बिल पर कोई पावर नहीं, राज्यसभा मनी बिल को केवल अधिकतम चौदह दिन तक रोक सकती है। अगर चौदह दिन में राज्यसभा मनी बिल को पास करके नहीं भेजती तो लोकसभा मान लेगी कि मनी बिल पास हो, और राज्यसभा को या तो फिर चौदह दिन में पास करके भेजना ही पड़ेगा। आया समझ में? तो मनी बिल पर पूरा पावर लोकसभा के पास है, फाइनेंशियल पावर पूरा लोकसभा के पास। तो आर्टिकल 109 मनी बिल की प्रक्रिया और 110 धन विधेयक या मनी बिल की परिभाषा। तो याद रखना, धन विधेयक कोई बिल मनी बिल है, इस बात का फैसला कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। मनी बिल कहां रखा जा सकता है? हमेशा लोकसभा में, और राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से ही आएगा मनी बिल, ध्यान रखना, ठीक है, लोकसभा में ही रखा जा सकता है। मनी बिल को राज्यसभा केवल चौदह दिन तक ही रोक सकती है।
ठीक है, अगर मनी बिल राज्यसभा पास करके वापस नहीं भेजती लोकसभा को तो लोकसभा मान लेगी कि मनी बिल पास हो गया। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 109 में मनी बिल की प्रक्रिया और आर्टिकल 110 में मनी बिल की परिभाषा। मनी बिल पर प्रेसिडेंट को भी कोई अधिकार नहीं, प्रेसिडेंट को मनी बिल पर साइन करनी ही पड़ेगी, ना तो वो पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं मनी बिल को, ना ही वीटो पावर का यूज कर सकते, क्योंकि राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से ही मनी बिल लोकसभा में रखा गया था। ठीक है, तो प्रेसिडेंट को मनी बिल पर साइन करनी ही पड़ेगी और राज्यसभा को भी मनी बिल पर कोई अधिकार नहीं है, धन विधेयक पर कोई अधिकार नहीं है, ये पूरा पावर दिया गया है लोकसभा को। राज्यसभा मनी बिल को अधिकतम चौदह दिन तक ही रोक सकता है। तो यहां पर हमने मौलिक अधिकारों को भी डिस्कस कर लिया, पार्लियामेंट को भी डिस्कस कर लिया। इसके बाद हम बात करेंगे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और संविधान संशोधन के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट की। जैसा कि मैंने आपको बताया था शुरुआत में ही कि प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट से रेलवे की प्रीवियस एग्जाम में 54 क्वेश्चन हमको ऑल ओवर देखने को मिले थे। तो प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट से संबंधित जो आर्टिकल्स हैं वो एग्जाम में पूछे जाते हैं, बार बार रिपीट होते हैं, और प्रेसिडेंट की कुछ कैजुअल इंफॉर्मेशन के बारे में एग्जाम में पूछा जाता है। तो एक एक करके हम उन्हीं पर डिस्कस करेंगे। पहले बात करेंगे प्रेसिडेंट की, फिर बात करेंगे वाइस प्रेसिडेंट की। तो देखिए, प्रेसिडेंट के बारे में जो आप जानते हैं नॉर्मली वो ये है कि प्रेसिडेंट भारत में संवैधानिक प्रधान होता है, मतलब हेड ऑफ स्टेट, जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है उसमें हेड ऑफ स्टेट के रूप में प्रेसिडेंट काम करते हैं। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, पूछा जाता है। और भारत के प्रथम नागरिक पूछे, फर्स्ट सिटीजन पूछे कौन होते हैं, तो ये भी भारत के प्रेसिडेंट होते हैं। ठीक है, भारत में सर्वोच्च संवैधानिक पद माना जाता है प्रेसिडेंट का। अब अगर हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो हमें देखने को मिलता है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में भाग पांच। भाग पांच जैसा कि पहले भी मैंने आपको बताया था, संघ की कार्यपालिका की बात करता है और सेंट्रल में जितने भी संवैधानिक पद है वो हमें भाग पांच में देखने को मिलते हैं। और यहीं पर आर्टिकल 52 में राष्ट्रपति के पद का उल्लेख किया गया है। भारतीय संविधान के आर्टिकल 52 में कहा गया है कि भारत का एक प्रेसिडेंट होगा। ठीक है, हमें प्रेसिडेंट का पद किस आर्टिकल में देखने को मिलता है, क्वेश्चन ये पूछा जाएगा एग्जाम में, तो ये देखने को मिलता है आर्टिकल 52 में। इसके अलावा अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि प्रेसिडेंट बन कौन सकता है या प्रेसिडेंट के रूप में किसे अपॉइंट किया जा सकता है। तो देखिए, प्रेसिडेंट बनने के लिए, भारत का प्रेसिडेंट चुने जाने के लिए कुछ क्वालिफिकेशंस की जरूरत होती है, कुछ क्वालिफिकेशंस चाहिए होते हैं जो कि आर्टिकल 58 में उल्लेखित है।
बीच के जो आर्टिकल्स है उनकी भी हम बात करेंगे, लेकिन पहले ये समझिए कि आर्टिकल 52 क्या कहता है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, भारत का एक राष्ट्रपति होगा, ठीक है ना। मतलब प्रेसिडेंट का पद किस आर्टिकल में है? आर्टिकल 52 में। कौन भारत का प्रेसिडेंट बन सकता है, इसके लिए योग्यता अगर देखना हो कि क्या क्वालिफिकेशन चाहिए भारत का प्रेसिडेंट बनने के लिए, तो वो हमें देखने को मिलेगी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 58 में। दोनों आर्टिकल वैसे तो सारे ही प्रेसिडेंट के जितने भी आर्टिकल्स मैं आपको यहां पर बताऊंगा सारे की सारे इंपॉर्टेंट है, अलग-अलग जगह पर मेंशन किए गए हैं, तो सबको याद रखिएगा जो जो मैं आपको बताऊं। जैसे अध्यादेश के बारे में भी पूछा जाता है कि प्रेसिडेंट के द्वारा अध्यादेश ऑर्डिनेंस किस आर्टिकल के तहत पारित किया जाता है। पीएम और जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है उनमें मिनिस्टर्स की नियुक्ति प्रेसिडेंट किस आर्टिकल के तहत करते हैं। जो जॉइंट सेशन है हमारी पार्लियामेंट का, लोकसभा और राज्यसभा का, किस आर्टिकल के तहत प्रेसिडेंट संयुक्त अधिवेशन बुला सकते हैं। ये सारे आर्टिकल्स अलग-अलग जगह पर मेंशन है, सारे पूछे जाते हैं, तो हम सारे के सारे देखेंगे। मेन मेन जो हैं वही हम यहाँ पर देखने वाले हैं क्योंकि एग्जाम में वही पूछे जाएंगे। तो आर्टिकल 52 पता चल गया। आर्टिकल 58 के बारे में पता चलता है कि प्रेसिडेंट के लिए क्वालिफिकेशन की बात की गई। अब यहां पर क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, तो एक बहुत ही कॉमन चीज जो कि भारत में संवैधानिक पदों को प्राप्त करने के लिए चाहिए होती है, भारत का नागरिक होना चाहिए। एज एग्जाम में पूछी जाएगी तो 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो। अगर किसी को भारत का प्रेसिडेंट बनना है तो उसे 35 वर्ष की आयु पूरी कर लेनी चाहिए। इसके अलावा लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो। देखिए यहां पर यह नहीं कहा गया कि उसे लोकसभा का सदस्य होना चाहिए, यहां पर यह कहा गया है कि उसे लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की उस व्यक्ति में योग्यता होनी चाहिए, क्योंकि प्रेसिडेंट लोकसभा, राज्यसभा या राज्य के विधानमंडल में किसी भी सदन के सदस्य नहीं होते, ध्यान रखना। तो यहां पर कहा गया है कि उसे लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की उस व्यक्ति में योग्यता होनी चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा वो व्यक्ति कोई भी लाभ के पद पर ना हो, मतलब किसी भी प्रकार का लाभ का पद ज्वाइन ना किया हो, तो ऐसा व्यक्ति भारत का प्रेसिडेंट बन सकता है। दो आर्टिकल पता चल गए। इसके बाद आपको पता चलेगा आर्टिकल 53 के बारे में। 52 में प्रेसिडेंट, आर्टिकल 53 कहता है कि राष्ट्रपति संघ की कार्यपालिका शक्ति के प्रमुख होते हैं। संघ की जो कार्यपालिका शक्ति होती है वो राष्ट्रपति में निहित होती है। आर्टिकल 53 दो चीजों के प्रावधान करता है, एक तो संघ की कार्यपालिका शक्ति प्रेसिडेंट में होती है और इसके अलावा तीनों सेनाओं के सर्वोच्च सेनापति के रूप में भी प्रेसिडेंट को देखा जाता है। मतलब तीनों सेना के सेनापति या सर्वोच्च सेनापति कौन है, तो वो भी भारत के प्रेसिडेंट है। ये भी हमें आर्टिकल 53 में देखने को मिलता है। ये प्रेसिडेंट की सैन्य शक्ति, ठीक है, ओके। संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है। इसका प्रयोग वह संविधान के अनुसार अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा कर सकता है, ठीक है। भारत सरकार के जितने भी काम होते हैं वो प्रेसिडेंट के नाम से ही होते हैं। वर्ल्ड में प्रेसिडेंट के नाम से ही, हेड ऑफ स्टेट के नाम से ही देश को पहचाना जाता है। राष्ट्रपति यहां पर आपको ये याद रखना पड़ेगा कि ये केवल नाम मात्र के प्रमुख है। जो वास्तविक शक्तियां, एक्चुअल जो पावर है वो भारत में पीएम या उसकी मंत्री परिषद के हाथ में दी गई है। क्योंकि देखिए हेड ऑफ स्टेट जो पार्लियामेंट्री सिस्टम होता है उसमें हेड ऑफ स्टेट भले ही प्रेसिडेंट हो, लेकिन हेड ऑफ गवर्नमेंट पीएम होते हैं, प्रधानमंत्री होते हैं। इसीलिए प्रेसिडेंट सबसे ऊंचा संवैधानिक पद है, लेकिन नाम मात्र की शक्तियां इनके पास, जबकि एक्चुअल पावर किसके पास होती है? पीएम और उसकी कैबिनेट के पास। रक्षा बलों का सर्वोच्च भी कौन होता है? आर्टिकल 53 के तहत ये भी भारत के राष्ट्रपति होते हैं। क्लियर? तो आर्टिकल 53 में दो चीजों के बारे में आपको पता चला, संघ की कार्यपालिका शक्ति के प्रमुख राष्ट्रपति है और रक्षा बलों के प्रमुख के रूप में भी राष्ट्रपति ही देखने को मिलते हैं। कंफर्म? पक्का? यही हमने डिस्कस किया है। आगे देखिए, अब बात आती है कि प्रेसिडेंट, आर्टिकल 52 समझ में आ गया, 53 समझ में आ गया, अब 54। आर्टिकल 54 की बात करें तो ये प्रेसिडेंट के इलेक्टोरल कॉलेज की बात करता है, राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल की बात करता है कि भाई प्रेसिडेंट का इलेक्शन कैसे होगा और प्रेसिडेंट के इलेक्शन में कौन पार्टिसिपेट करेगा। ये क्वेश्चन काफी बार पूछा गया रेल में। प्रेसिडेंट का इलेक्शन कैसे होता है और कौन पार्टिसिपेट करता है। तो आर्टिकल 54 के अनुसार प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन है ये समझिएगा इनडायरेक्ट इलेक्शन है, अप्रत्यक्ष चुनाव, हम और आप वोट नहीं देते। कौन कौन पार्टिसिपेट करता है तो लोकसभा, राज्यसभा और जितनी भी राज्यों में विधानसभाएं। यहां पर नोट कीजिएगा, विधानसभा की बात की गई है, विधानमंडल नहीं कहा गया, क्योंकि राज्य में, जिस राज्य में विधानसभा के साथ विधान परिषद है तो विधान परिषद के मेंबर प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते, केवल विधानसभा के मेंबर करते। लोकसभा, राज्यसभा और राज्य की जितनी भी विधानसभा है, जितने भी मतलब अगर यूनियन टेरिटरी में भी विधानसभा है जैसे दिल्ली और पौंडीचेरी, तो उसके भी मेंबर पार्टिसिपेट करेंगे प्रेसिडेंट के इलेक्शन। अब क्वेश्चन आता, क्या नॉमिनेट और जो इलेक्टेड मेंबर है दोनों ही पार्टिसिपेट करेंगे? तो नहीं, नॉमिनेटेड मेंबर जो मनोनीत सदस्य है वो प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते। तो लोकसभा, राज्यसभा और राज्यों की जितनी भी विधानसभा है, चाहे यूनियन टेरिटरी भी क्यों ना हो, सबके निर्वाचित सदस्य जो इलेक्ट होकर आए हैं वो प्रेसिडेंट के इलेक्शन में वोट करते हैं। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इनडायरेक्टली पूछा था कि कौन वोट नहीं कर सकता, तो मनोनीत मेंबर नहीं करते, पहली चीज। दूसरा, विधान परिषद का कोई भी सदस्य नहीं करता, चाहे वो मनोनीत हो या इलेक्टेड हो, विधान परिषद के सदस्य नहीं कर सकते, बात खत्म हो जाती है। तो लोकसभा, राज्यसभा, राज्यों की विधानसभा, दिल्ली और पौंडीचेरी को मिलाकर के सारी इसके जो नॉमिनेटेड, जो इलेक्टेड मेंबर है वो सभी पार्टिसिपेट करते हैं प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, नॉमिनेटेड मेंबर नहीं करते। सेवनटीन सी ए 1992 के अनुसार, मतलब जो सत्तरवां संविधान संशोधन था उसके अनुसार दिल्ली और पौंडीचेरी की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य भी राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं, जबकि ये यूनियन टेरिटरी, लेकिन यहाँ पर विधानसभा है तो इसके भी इलेक्टेड मेंबर पार्टिसिपेट करेंगे राष्ट्रपति के इलेक्शन। तो राष्ट्रपति का जो इलेक्टोरल कॉलेज है संविधान के किस आर्टिकल में उल्लेखित है? तो ये उल्लेखित है भारतीय संविधान के आर्टिकल 54 में। अब राष्ट्रपति के निर्वाचन की प्रक्रिया की बात करते हैं, तो राष्ट्रपति के निर्वाचन की अगर प्रक्रिया की बात करते हैं तो जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि ये अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होते हैं और आर्टिकल 55 में प्रेसिडेंट के निर्वाचन की प्रक्रिया की बात की गई है, इलेक्शन के प्रोसेस की बात की गई। तो आर्टिकल 52, 53, 54, 55 आपको समझ में आ गया। आर्टिकल 59 यहां पर समझिए, 56 भी बताऊंगा मैं आपको। आर्टिकल 59 देखिए, 58 समझ में आ गया था राष्ट्रपति पद के लिए योग्यता। 59 में राष्ट्रपति पद के लिए शर्तों की बात की गई कि शर्तें क्या क्या है, कंडीशन क्या है। तो संसद के किसी भी सदन या विधानमंडल का सदस्य नहीं होना चाहिए प्रेसिडेंट को, ओके, नहीं होते। इसके अलावा कोई अन्य पद धारण नहीं कर सकते अपने पद पर रहते हुए, और वेतन जो है प्रेसिडेंट का वो भारत की पार्लियामेंट डिसाइड करती है, जो कि केंद्र की संचित निधि से दिया जाता है। तो राष्ट्रपति पद के लिए शर्तें आर्टिकल 59 में उल्लेखित है। ओके, राष्ट्रपति के कार्यकाल की बात करते हैं। आर्टिकल 56 में, भारतीय संविधान के आर्टिकल 56 में राष्ट्रपति के कार्यकाल की बात की गई कि कार्यकाल कितना हो। तो याद रखना, प्रेसिडेंट का कार्यकाल चुने जाने से 5 वर्ष तक का होता है। अगर प्रेसिडेंट को 5 वर्ष से पहले ही बीमार हो जाते हैं, कुछ भी कारण हो सकते हैं, व्यक्तिगत पर्सनल कारण, और राष्ट्रपति को, जो भी व्यक्ति राष्ट्रपति के पद पर है उसको अपना पद पे आगे नहीं बने रहना। 5 साल के पहले चुन तो लिए गए, लेकिन 2 साल ही काम किया प्रेसिडेंट के रूप में, फिर उनको लगता नहीं यार रिटायरमेंट ले लेना चाहिए, नहीं काम करना। तो अगर राष्ट्रपति को अपने पद से इस्तीफा देना है तो वो अपना इस्तीफा उपराष्ट्रपति को देते हैं। किसको देते हैं? उपराष्ट्रपति को, याद रखिए।
अगर प्रेसिडेंट को अपने पद से इस्तीफा देना है तो प्रेसिडेंट अपने पद से इस्तीफा भारत के उपराष्ट्रपति को देकर अपना पद छोड़ सकते हैं। और उपराष्ट्रपति इस इस्तीफे की इंफॉर्मेशन सबसे पहले क्विकली लोकसभा के अध्यक्ष को देते हैं। यही प्रोसीजर है। ओके, तो याद रखना अगर प्रेसिडेंट को अपना पद छोड़ना है तो त्यागपत्र किसको देंगे? उपराष्ट्रपति को। यहां पर यह भी समझना है कि उपराष्ट्रपति को अगर अपना पद छोड़ना होता है तो वो अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देते हैं, एक्सचेंज। ओके, तो राष्ट्रपति का कार्यकाल, प्रेसिडेंट का जो कार्यकाल है, टेन्योर है, वो आर्टिकल 56 में उल्लेखित है, पांच वर्ष का है। ठीक है, बीच में पद छोड़ना है तो उपराष्ट्रपति को अपने पद से इस्तीफा देकर अपना पद छोड़ सकते हैं। कौन? प्रेसिडेंट। और उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना इमीडिएट देगा किसको? लोकसभा के स्पीकर को। ठीक है, चलिए आगे आते हैं। राष्ट्रपति पुनर्निर्वाचित होने के लिए पात्रता, क्या कोई व्यक्ति एक से ज्यादा बार राष्ट्रपति बन सकता है? तो पुनर्निर्वाचन के लिए पात्र है, यह कहा गया है आर्टिकल 57। ओके, राष्ट्रपति पुनर्निर्वाचन के लिए पात्र होते हैं। इसके बाद राष्ट्रपति पद की शपथ की बात की जाती है। तो राष्ट्रपति पद की शपथ की अगर हम बात करें, देखिए 57 समझ में आ गया आपको, राष्ट्रपति पुनर्निर्वाचन हो सकता है, पुनर्निर्वाचित होकर आ सकते हैं, री-इलेक्ट होकर आ सकते हैं। आर्टिकल 58 में आपको बता चुका हूं राष्ट्रपति की योग्यता दी गई है। आर्टिकल 59 आपको पता चल गया जिसमें राष्ट्रपति की शर्तें बताई गई है, क्या-क्या शर्तें हैं। और अब राष्ट्रपति अपने पद की शपथ किसके सामने लेंगे ये बताया गया है आर्टिकल 60 में। तो 52 से लेकर 60 तक के सारे आर्टिकल यहां पर मैंने आपको बता दिए, सब लाइन से याद रखना, सारे पूछे जाते हैं। राष्ट्रपति पद की शपथ किसके सामने लेते हैं? तो आर्टिकल 60 के तहत प्रेसिडेंट अपने पद की शपथ सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के सामने लेते हैं, जो कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, सीजेआई, भारत के मुख्य न्यायाधीश या सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश। लेकिन अगर देखिए शपथ किसके सामने ले रहे हैं? सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के सामने। लेकिन अगर प्रेसिडेंट को अपना पद छोड़ना हो तो इस्तीफा किसको देते हैं? इस्तीफा देते हैं उपराष्ट्रपति। दोनों में डिफरेंस है, ध्यान रखना। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश अगर उपस्थित ना हो तो क्या करेंगे प्रेसिडेंट? तो फिर सुप्रीम कोर्ट में जो भी सबसे सीनियर जज होगा उसे अपना इस्तीफा सॉरी उसे उनके सामने शपथ ले सकते हैं। राष्ट्रपति को पद की शपथ वैसे तो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश दिलवाते हैं, लेकिन अगर मुख्य न्यायाधीश ना हो किसी भी कारण से तो फिर जो भी सीनियर जज होगा सुप्रीम कोर्ट के जजों की पैनल में, वो प्रेसिडेंट को अपने पद की शपथ दिला सकता है। लेकिन नॉर्मली प्रेसिडेंट अपने पद की शपथ सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के सामने लेते हैं। ओके, आर्टिकल 61 राष्ट्रपति पर महाभियोग या इंपीचमेंट की प्रोसीजर की बात की गई। देखिए, राष्ट्रपति चुन लिए गए पांच साल के लिए, उनका अपने पद से इस्तीफा देना हो बीच टाइम पीरियड में तो अपने पद से इस्तीफा किसको दे देंगे? वाइस प्रेसिडेंट। लेकिन अगर राष्ट्रपति को उनके पद से हटाना हो तो क्या उनके पद से हटाया जा सकता है? बिल्कुल हटाया जा सकता है। और इसके लिए जो प्रोसीजर है वो आर्टिकल 61 में उल्लेखित है, इंपीचमेंट। राष्ट्रपति अगर संविधान के उल्लंघन के दोषी पाए जाते तो पार्लियामेंट में महाभियोग की प्रक्रिया के द्वारा राष्ट्रपति को उनके पद से हटाया जा सकता है, लेकिन कारण होना चाहिए संविधान का उल्लंघन किया हो किसी भी तरीके से, तो उन पर इंपीचमेंट लाया जा सकता है पार्लियामेंट के किसी भी हाउस में, लोकसभा चाहे राज्यसभा। और महाभियोग टू अपॉन थ्री मेजोरिटी से अगर पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस में पास हो जाता है तो प्रेसिडेंट उनके पद से हटा दिए जाएंगे। टू अपॉन थ्री मेजोरिटी चाहिए पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस से, याद रखना, ठीक है। तो फिर प्रेसिडेंट उनके पद से हटा हटाए जा सकते हैं। यह है इंपीचमेंट की प्रोसीजर आर्टिकल 61। यहां पर मैंने आपको थोड़ा शॉर्ट में समझाया है। रेलवे की टारगेट बैच आपके लिए अवेलेबल है Root एप्लीकेशन पर, यहाँ पर आप नीचे देख भी रहे होंगे, उसका एक आपके इन्फॉर्मेशन आ रहा होगा, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दी है, वहां पर मैंने आपको इम्पीचमेंट, प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन प्रोसेस होता है वो सभी बहुत ही डिटेल में समझा, ठीक है ना। तो वहां पर बहुत ही ब्रॉड, वहां पर बहुत ही डेप्थ में जाकर मैंने आपको हर चीज एक्सप्लेन की है। यहाँ पर थोड़ा सा आ, मैंने आपको in short fact type polity बताया है, जहां से क्वेश्चन सबसे ज्यादा आएंगे, ठीक है। अगर आप और डेप्थ में पढ़ना चाहते हैं, पूरा पॉलिटी रेलवे के लिए पढ़ना चाहते हैं, क्योंकि दूसरे सेक्शन से भी आपको क्वेश्चन तो एग्जाम में रेलवे में आने वाले, इसमें कोई शक नहीं। बहुत सारी चीजें हो सकती है, जैसे कि आयोग हो सकते हैं, कमीशन हो सकते हैं, वित्त आयोग हो सकता है, राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग हो सकता है। तो दूसरे क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो वो मैंने आपको बैच में पूरा पढ़ाया है, वहां पर आप जाकर बैच नीचे लिंक से ज्वाइन कर लीजिए। बहुत ही नॉमिनल चार्जेस है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, तो आप ज्वाइन कर लीजिए Root एप्लीकेशन से। और कोई भी प्रॉब्लम आती है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको हेल्पलाइन नंबर भी दिया गया है, उस पर चले जाइए। ओके, यहाँ पर मैंने आपको शॉर्ट में बता दिया है, ज़्यादा हम डेप्थ में नहीं जाएंगे, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो यहाँ पर इम्पीचमेंट समझ में आ गई आर्टिकल 61 के तहत, ठीक है। महाभियोग की प्रक्रिया संसद में दोनों सदनों में से कहीं भी लाई जा सकती है, लेकिन यहाँ पर जब इम्पीचमेंट लाना होगा तो किसी भी हाउस से वन अपॉन फोर्थ मेंबर, ठीक है, मिलकर इम्पीचमेंट को ला सकते हैं। इससे कम सदस्य हैं तो इम्पीचमेंट नहीं आ सकता प्रेसिडेंट के ऊपर। वन फोर्थ मेंबर जिस भी हाउस में ला रहे हो उसके साइन चाहिए, उन वन फोर्थ मेंबर्स की साइन चाहिए, और चौदह दिन पहले प्रेसिडेंट को इसकी सूचना देनी पड़ेगी। नोट कीजिएगा, इम्पीचमेंट अगर प्रेसिडेंट पर चलाया जाता है तो इसकी सूचना प्रेसिडेंट को कितने दिन पहले देना पड़ेगी? चौदह दिन पहले। और कितने मेंबर मिलकर इम्पीचमेंट ला सकते हैं? तो वन अपॉन फोर्थ किसी भी हाउस के।
ठीक है, संसद के दोनों सदनों में अलग अलग, यहाँ पर अलग अलग पास होना चाहिए दोनों हाउसेस में टू अपॉन थ्री मेजोरिटी से। अगर पास हो जाता है तो प्रेसिडेंट महाभियोग की प्रक्रिया के द्वारा उनके पद से हटाए जा सकते हैं। कंफर्म। अब आते हैं हम powers and duties of the president. यहां पर भी हमको स्पेशली आर्टिकल सी याद रखना है सबसे ज्यादा, और जो जो फैक्ट मैं आपको बताऊं उनको आप स्पेशली याद रखिएगा। देखिए, नियुक्ति संबंधी अधिकार की हम सबसे पहले बात कर लेते हैं, राइट ऑफ अपॉइंटमेंट। ठीक है, किस किस की नियुक्ति करते हैं और किस आर्टिकल के तहत? तो भारत में प्रेसिडेंट प्रधानमंत्री और प्रधानमंत्री की सलाह पर मंत्री परिषद की नियुक्ति करते हैं आर्टिकल 75 के तहत। प्रधानमंत्री और प्रधानमंत्री की सलाह पर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को अपॉइंट करते हैं कौन? भारत के प्रेसिडेंट। आर्टिकल 75 में यह पावर दिया गया है प्रेसिडेंट। तो अब आप बोलोगे प्रधानमंत्री तो इलेक्ट होकर आते हैं, ठीक है, इलेक्ट होकर आते हैं, बहुमत दल के नेता होते हैं, लेकिन उनको नियुक्त कौन करता है प्रेसिडेंट के रूप, आप पीएम के रूप में। पीएम जो है, प्रधानमंत्री जो हैं, वो भले ही बहुमत से चुनकर आने वाले दल के नेता होते हैं, लेकिन उनको पीएम के रूप में अपॉइंट कौन करता है? भारत के प्रेसिडेंट करता है। और अन्य जितने भी मिनिस्टर्स हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में, उनकी नियुक्ति भी भारत के प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है आर्टिकल 75 के तहत। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और इसके अलावा जो अन्य न्यायाधीश है उनकी नियुक्ति भी आर्टिकल 124 के तहत भारत के प्रेसिडेंट करते हैं। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की भी, जिनके सामने प्रेसिडेंट खुद शपथ ले, उनकी नियुक्ति और अन्य जितने भी जज हैं सुप्रीम कोर्ट के, सबकी नियुक्ति आर्टिकल 124 के तहत प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है, राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। इसके अलावा अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, भारत के महान न्यायवादी, इनका पद संविधान के आर्टिकल 76 में दिया गया। तो महान न्यायवादी की नियुक्ति भी भारत के प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है आर्टिकल 76 के तहत। ओके, आगे आइए। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक मतलब सीएजी, सीएजी की नियुक्ति आर्टिकल 148 के तहत भारत के प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है। मतलब सीएजी का पद है वो भारत के संविधान के, भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में उल्लेखित है? तो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल मतलब नियंत्रक और महालेखा परीक्षक भारतीय संविधान के आर्टिकल 148 में उल्लेखित है और इनकी नियुक्ति भारत के प्रेसिडेंट करते हैं। राज्यों में जितने भी गवर्नर होते हैं उनकी नियुक्ति आर्टिकल 155 के तहत भारत के प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है। गवर्नरों की नियुक्ति का प्रावधान संविधान के आर्टिकल 155 और यह कहता है कि हर राज्य में गवर्नर, प्रशासक अगर यूनियन टेरिटरी है तो, उपराज्यपाल, है ना, लेफ्टिनेंट गवर्नर, इन सभी की नियुक्ति भारत के प्रेसिडेंट करेंगे। उच्च न्यायालय, हर राज्य के हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश है, चीफ जस्टिस है और जो अन्य न्यायाधीश है, सबकी नियुक्ति आर्टिकल 217 के तहत भारत के प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है। ओके, तो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति भी भारत के प्रेसिडेंट करते हैं। अब आती है प्रेसिडेंट की अध्यादेश जारी करने की शक्ति, power to issue power to issue ordinance. ठीक है, ऑर्डिनेंस डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, अध्यादेश भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में उल्लेखित है? तो आर्टिकल 123। संविधान के आर्टिकल 123 में अध्यादेश की बात की गई। क्या होता है, जब संसद के दोनों सदन या दोनों में से कोई भी एक सदन अवकाश पर हो, छुट्टी पर गए हो, काम वर्किंग में ना हो, तो ऐसी कंडीशन में अगर कोई अर्जेंट कानून चाहिए तो प्रेसिडेंट उस कानून से संबंधित अध्यादेश जारी कर सकते हैं मंत्री परिषद की सिफारिश पर। तो आर्टिकल 123 के तहत संसद के स्थगन के समय, मतलब जब संसद नहीं चल रही, अवकाश काल में, ऐसे समय में राष्ट्रपति अगर कोई अर्जेंट कानून लाना हो तो मंत्री परिषद की सिफारिश पर अध्यादेश जारी कर सकते। सही है। नॉर्मली अध्यादेश छह माह तक लीगल रहता है, क्योंकि पार्लियामेंट के दो हाउस के बीच में जो हाउस है उनके दो सत्रों के बीच में छह महीने से ज्यादा का गैप नहीं हो सकता। तो अध्यादेश कितने माह तक लीगल रहता है, ये क्वेश्चन आता है, छह माह। लेकिन जैसे ही पार्लियामेंट के सत्र शुरू हो जाएंगे, ये छह माह का टाइम पीरियड खत्म होगा और फिर शुरू होगा छह सप्ताह, मतलब बयालीस दिन का टाइम पीरियड, और बयालीस दिन तक ही ये लीगल रहेगा अगर संसद के सत्र शुरू हो गए तो, अन्यथा अध्यादेश जारी करने की तिथि से ये छह माह तक लीगल होता है। ठीक है, ठीक है। यहां पर एक फैक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि जो स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के सेवेंथ शेड्यूल में, स्टेट लिस्ट के किसी भी सब्जेक्ट पर प्रेसिडेंट अध्यादेश नहीं ला सकते। कानून अर्जेंट ला सकते हैं लेकिन स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट को नहीं छेड़ सकते। तो यहां पर अध्यादेश समझ में आ गया। अब आते हैं लेजिस्लेटिव पावर, विधायी शक्तियां किसकी? प्रेसिडेंट की। तो प्रेसिडेंट की विधायी शक्तियों की बात करें तो आर्टिकल 85 के तहत प्रेसिडेंट संसद के दोनों सदनों का सत्र बुला सकते हैं, दोनों सदनों का सत्रावसान मतलब छुट्टी पर भेज सकते हैं और लोकसभा को डिसॉल्व कर सकते हैं, मतलब भंग कर सकते हैं। यहां पर देखिए, संसद के सत्र बुलाना हो तो दोनों सदनों के, अवकाश पर भेजना हो तो दोनों सदनों को, लेकिन डिसॉल्व केवल लोकसभा ही होती है क्योंकि राज्यसभा स्थायी सदन है, ध्यान रखना। तो राष्ट्रपति की संसद का सत्र बुलाने, सत्रावसान करने और लोकसभा को भंग करने की शक्ति आर्टिकल 85 में उल्लेखित है, याद रखिएगा। मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर करती है। यहाँ पर प्रेसिडेंट के इसमें कुछ भी हम पढ़ रहे हैं ना, कोई भी पावर, तो एक लाइन हिडन ही समझना कि मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर। जब तक पीएम और उनकी कैबिनेट प्रेसिडेंट को लिख कर नहीं देगी कि ये करो, तब तक प्रेसिडेंट कुछ नहीं करेंगे, भले ही पावर उनकी, समझ में आया, क्योंकि वो नाम मात्र के प्रधान है, एक्चुअल पावर पीएम और उसकी कैबिनेट के पास है। तो आर्टिकल 85 समझ में आ गया। संसद के दोनों सदनों का सत्र बुलाना, सत्रावसान करना और लोकसभा को भंग किया जाना, किसकी पावर है? प्रेसिडेंट। आर्टिकल 86 राष्ट्रपति सदन में अभिभाषण दे सकते हैं और आर्टिकल 87 में राष्ट्रपति का पार्लियामेंट में विशेष अभिभाषण की बात की गई है, स्पेशल एड्रेस की बात की गई, ठीक है। इसके बाद एक आर्टिकल आपको शायद दिखेगा नहीं नीचे, तो ये है संयुक्त अधिवेशन, ठीक है। आर्टिकल 108 यहां पर मैं आपको मेंशन कर देता हूं, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 108 संयुक्त अधिवेशन की बात करता है। किसकी बात करता है? संयुक्त अधिवेशन, भारतीय संविधान का आर्टिकल 108। 108 के तहत संयुक्त अधिवेशन की बात की गई है। जब किसी भी बिल पर पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस का एक मत नहीं बन पा रहा है तो आर्टिकल 108 के तहत मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर राष्ट्रपति संसद के दोनों हाउसेस का ज्वाइंट सेशन बुला सकता है। आर्टिकल 108 के तहत ज्वाइंट सेशन कौन बुला सकता है? प्रेसिडेंट। लेकिन याद रखना, अगर क्वेश्चन ऐसा आता है कि ज्वाइंट सेशन या संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है, तो संयुक्त अधिवेशन में ज्वाइंट सेशन में स्पीकर होते हैं लोकसभा के अध्यक्ष, ठीक है, याद रखना, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आता है right to nominate member of parliament, संसद सदस्यों के मनोनयन का अधिकार किसके पास है? तो ये भी भारत के प्रेसिडेंट के पास रहता है, ठीक है। आर्टिकल 79 पार्लियामेंट की बात करता है, संसद। इसमें बताया गया है कि भैया राज्यसभा, लोकसभा और प्रेसिडेंट, इन तीनों से मिलकर पार्लियामेंट बनती है। मतलब प्रेसिडेंट भी पार्लियामेंट का अभिन्न अंग होता है। हालांकि प्रेसिडेंट पार्लियामेंट में से दोनों हाउस में से किसी के भी मेंबर नहीं है, लेकिन फिर भी पार्लियामेंट संसद के अभिन्न अंग है, क्योंकि बिना उनकी साइन के कोई भी बिल कानून नहीं बनेगा। तो आर्टिकल 79 पार्लियामेंट की बात करता है और उसके तहत प्रेसिडेंट संसद का अभिन्न अंग है। इसीलिए आर्टिकल 331 में यह प्रावधान था कि लोकसभा में अगर एंग्लो इंडियन का प्रतिनिधित्व ना हो पर्याप्त, तो दो एंग्लो इंडियन को नॉमिनेट कर सकते हैं प्रेसिडेंट लोकसभा में।
ये अब खत्म हो चुका है। यहां पर क्लियर कर देता हूं, दो एंग्लो इंडियन को नॉमिनेट करने का अधिकार प्रेसिडेंट का था लोकसभा में आर्टिकल 331 के तहत, लेकिन 104वां संविधान संशोधन 104th अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा एंग्लो इंडियन सीट्स खत्म कर दी गई है लोकसभा से। और राज्य की विधानसभा में भी एक एंग्लो इंडियन सीट होती थी जिसको राज्य के गवर्नर नॉमिनेट करते थे, वो भी खत्म हो गई। तो ये पहले कर सकते थे, अब ये सीट खत्म हो गई, ठीक है ना, 104 अमेंडमेंट एक्ट। इसके अलावा आर्टिकल 80 के तहत, 80 में राज्यसभा की बात की गई, आर्टिकल 80 राज्यसभा की बात करता है। इसके आर्टिकल 80 के सब क्लॉज 3 में राष्ट्रपति राज्यसभा में 12 सदस्यों को नॉमिनेट कर सकता है, ये अभी भी चालू है। राज्यसभा में 12 मेंबर नॉमिनेट कर सकते हैं प्रेसिडेंट, जो कि चार अलग-अलग क्षेत्रों से आए हुए हो सकते हैं, कला, साहित्य, साइंस या फिर सोशल सर्विस या समाज सेवा के क्षेत्र। तो ये अभी भी है, राज्यसभा में 12 मेंबर नॉमिनेट कर सकते हैं प्रेसिडेंट आर्टिकल 80 के तहत। 80 का सब क्लॉज 3 याद रख सको तो ठीक, नहीं तो आर्टिकल 80 में राज्यसभा की बात की गई है तो यही, ठीक है। तो यह है प्रेसिडेंट का नॉमिनेट, मेंबर्स को नॉमिनेट करने का पावर, मनोनयन का अधिकार। फिर आती है प्रेसिडेंट की सैन्य शक्ति, मिलिट्री पावर। मैं आपको बता चुका हूं आर्टिकल 53 संघ की कार्यपालिका शक्ति के प्रमुख है कौन? प्रेसिडेंट। और इसी के सब क्लॉज 2 में, आर्टिकल 53 के सब क्लॉज 2 में कहा गया है कि भारत के राष्ट्रपति तीनों सेनाओं के सर्वोच्च सेनापति होते हैं। सैन्य बलों की सर्वोच्च शक्ति राष्ट्रपति में सन्निहित होती है और इनका प्रयोग वो जो भी लॉ है, जो भी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, उसके अकॉर्डिंग करते हैं। फिर आती है प्रेसिडेंट की क्षमादान की शक्ति, किसी को भी क्षमा करने का प्रेसिडेंट का पावर। प्रेसिडेंट की क्षमादान की शक्ति आती है आर्टिकल 72 में। आर्टिकल याद रखो, इजीली यहीं से क्वेश्चन आएगा अगर आएगा। आपको पता है अगर सुप्रीम कोर्ट भी किसी की फांसी की सजा को बरकरार रखता है तो वो कहाँ अपील कर सकता है क्षमादान के लिए? प्रेसिडेंट को। किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 72 के तहत। ओके, तो राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति आर्टिकल 72 में उल्लेखित है। कंफर्म। इसके बाद आती है राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां, emergency power of the president. तो प्रेसिडेंट की इमरजेंसी पावर की बात करें तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 18 में आर्टिकल 352 से लेकर 360 तक।
इमरजेंसी पावर की बात की गई है प्रेसिडेंट के, और तीन इमरजेंसी पावर दी गई प्रेसिडेंट को। आर्टिकल तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपातकाल की बात की गई है, नेशनल इमरजेंसी। आर्टिकल 356, 352, 352 में नेशनल इमरजेंसी, 356 में राष्ट्रपति शासन की बात, ठीक है। और आर्टिकल 360 में फाइनेंशियल इमरजेंसी या वित्तीय आपातकाल की शक्ति राष्ट्रपति के पास। तीनों पावर राष्ट्रपति के, राष्ट्रपति नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर कर सकते, राष्ट्रपति शासन लगा सकते और फाइनेंशियल इमरजेंसी लगा सकते देश में आर्टिकल 360 के तहत, लेकिन मंत्री परिषद के परामर्श से। यहां पर ध्यान रखना, प्रेसिडेंट अपनी इच्छा से कुछ नहीं करता। आर्टिकल 352 की बात करें तो तीन आधार पर, जो संविधान 1950 में लागू हुआ था, तीन आधार पर नेशनल इमरजेंसी की बात की गई थी। एक था बाह्य आक्रमण, सेकंड था युद्ध और तीसरा था आंतरिक अशांति। यहां पर आंतरिक अशांति वर्ड क्लेरिफाई नहीं था कि उसका मीनिंग क्या है, इसलिए 44 अमेंडमेंट एक्ट 1978 मोरारजी देसाई की सरकार में हुआ था और उन्होंने आंतरिक अशांति वर्ड को हटाकर सशस्त्र विद्रोह वर्ड को जोड़ दिया यहाँ पर। अब तीन आधार पर नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर की जा सकती है आर्टिकल 352 के तहत, युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह। अभी तक तीन बार देश में नेशनल इमरजेंसी लगी है, ध्यान बात करेंगे। राष्ट्रपति शासन, अगर कोई भी राज्य में गवर्नमेंट असफल हो जाती है, गवर्नमेंट काम नहीं कर पा रही है, अल्पमत की सरकार है, तो ऐसी कंडीशन में आर्टिकल 356 के तहत मंत्री परिषद की सिफारिश पर राष्ट्रपति राज्य में राष्ट्रपति शासन लगा सकते। फिर आता है फाइनेंशियल इमरजेंसी। अगर देश में वित्त का संकट आ जाए, पैसों का संकट आ जाए और देश की जो गवर्नमेंट की संचित निधि है वो भी खाली हो जाए, तब ऐसी कंडीशन में आर्टिकल 360 के तहत मंत्री परिषद की सिफारिश पर प्रेसिडेंट फाइनेंशियल इमरजेंसी डिक्लेयर कर सकते। ठीक है, फाइनेंशियल इमरजेंसी में प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट को छोड़कर सबके वेतन और भत्तों में कटौती होती है। ठीक है, वो फाइनेंस को सुधारने के लिए फिर जो भी प्रयास किए जाएंगे इमरजेंसी किए जाएंगे। सही है, अभी तक देश में फाइनेंशियल इमरजेंसी एक भी बार कभी भी नहीं लगी, ध्यान रखना है, क्वेश्चन आता है कितनी बार फाइनेंशियल इमरजेंसी लगी, कभी नहीं लगी। आर्टिकल 360 का यूज आज तक कभी नहीं हुआ। नेशनल इमरजेंसी तीन बार लगी है, 1962 जब इंडिया और चीन का वॉर शुरू हुआ था, 1971 जब इंडिया और पाक के मध्य में वॉर हुआ था, और 1975 जब इमरजेंसी लगाई थी आंतरिक अशांति के आधार पर इंदिरा गांधी। और राष्ट्रपति शासन तो लगते रहते हैं साल में दो तीन दो तीन जगह कभी ना कभी, तो 130 से ज्यादा बार लग चुके हैं, तो ये तो लगते रहते हैं। ठीक है, तो समझ में आ गया राष्ट्र आपातकाल, युद्ध, बाह्य आक्रमण, ठीक है, और तीसरा था अब सशस्त्र विद्रोह है, पहले क्या था? आंतरिक अशांति, ठीक है ना। मंत्री मंत्री परिषद, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के लिखित परामर्श से ही प्रेसिडेंट नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर कर सकते हैं। आंतरिक अशांति वर्ड को 44 अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा 1978 में हटाकर सशस्त्र विद्रोह किया गया था, 352 आर्टिकल। तीन बार नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर हो चुकी है। चीन आक्रमण 1962, पाकिस्तान आक्रमण मतलब पाकिस्तान से जब वॉर हुआ था 1971 और आंतरिक अशांति 1975। राष्ट्रपति शासन संवैधानिक तंत्र जब राज्य में विफल हो जाए तब लगेगा, और फाइनेंशियल इमरजेंसी मैं आपको बता चुका हूं कब लग सकती है। अभी तक भारत में फाइनेंशियल इमरजेंसी एक भी बार घोषित नहीं की गई। कंफर्म समझ में आया? इजी था, ओके। इसके बाद हम बात करते हैं, भारत में अभी तक एक भी बार वित्तीय आपातकाल नहीं लगाया गया। अब हम बात करते हैं यहां पर वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है। वाइस प्रेसिडेंट की अगर हम बात करें तो दूसरा बड़ा संवैधानिक पद माना जा सकता है वाइस प्रेसिडेंट का पद भारतीय संविधान, ठीक है। कहां से लिया गया? तो यूएसए के संविधान से उपराष्ट्रपति के पद को लिया गया, ठीक है। राष्ट्रपति के बाद देश का दूसरा सर्वोच्च पद होता है किसका? उपराष्ट्रपति। कहां पर उल्लेखित है? तो भारतीय संविधान के आर्टिकल 63 में उपराष्ट्रपति के पद की बात की गई, भारत के एक उपराष्ट्रपति होंगे, आर्टिकल 63 कहता है। इसके अलावा आर्टिकल 64 भारत के उपराष्ट्रपति राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं। ध्यान रखना, जो उपराष्ट्रपति है ये भी पार्लियामेंट के किसी भी हाउस के मेंबर नहीं होते, लेकिन फिर भी ये राज्यसभा के सभापति होते हैं। अब अगर आप, आप कभी आपसे क्वेश्चन ऐसा पूछ लिया जाए कि इनमें से कौन पार्लियामेंट का मेंबर नहीं है, पीएम, लोकसभा स्पीकर और वित्त मंत्री, और एक दे दे आपको राज्यसभा का सभापति, तो याद रखना राज्यसभा का सभापति पार्लियामेंट का मेंबर नहीं है किसी भी हाउस का। वो भले ही राज्यसभा के सभापति के रूप में काम कर रहे हैं, लेकिन वो भारत के वाइस प्रेसिडेंट के रूप में चुने गए। भारत के वाइस प्रेसिडेंट ही राज्यसभा के सभापति के रूप में काम करते हैं। भारत के संविधान में उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, ओके, अगर मैंने राष्ट्रपति बोला हो गलती से तो कंफर्म कीजिएगा, उपराष्ट्रपति की बात हो रही। यहां पर यह चीज समझिएगा कि भारतीय संविधान में उपराष्ट्रपति के वेतन और भत्तों की कोई बात नहीं की गई, बल्कि उपराष्ट्रपति अपना जो वेतन और भत्ते हैं वो राज्यसभा के सभापति के रूप में लेते हैं, ठीक है। तो उप, उपराष्ट्रपति या वाइस प्रेसिडेंट ही राज्यसभा के सभापति होते हैं।
उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता, इसलिए वह मतदान नहीं कर सकता। अगर कोई भी बिल राज्यसभा में आता है तो उपराष्ट्रपति मतदान नहीं कर सकते क्योंकि वो मेंबर नहीं है। लेकिन अगर वोटिंग में बैलेंस होता है, एक जैसे मत पड़ते हैं किसी बिल पर, तो निर्णायक मत देने का अधिकार भारत के वाइस प्रेसिडेंट को दिया गया है राज्यसभा। वाइस प्रेसिडेंट मतलब राज्यसभा के सभापति को, समझना वो एक ही व्यक्ति है, ठीक है। आर्टिकल 63, 64 समझ में आ गया यहाँ पर। आर्टिकल 65 की बात करते हैं, ये दो चीज समझ में आ गई। आर्टिकल 65 की बात करते हैं तो राष्ट्रपति का पद अगर आकस्मिक रूप से रिक्त हो जाता है, राष्ट्रपति बीमार हो जाते, कभी अगर निधन हो जाए पद पर रहते हुए, छुट्टी पर चले जाए, इस्तीफा दे दें, तो अगर राष्ट्रपति का पद इमरजेंसी में खाली हो जाए तो राष्ट्रपति के पद का निर्वहन भारत के उपराष्ट्रपति के द्वारा किया जाएगा। यह आर्टिकल 65 में उल्लेखित है। कौन करेगा राष्ट्रपति के पद का निर्वहन? ये करेंगे उपराष्ट्रपति। कंफर्म। अब आता है कि उपराष्ट्रपति पद का चुनाव कैसे होगा और उनकी योग्यताएं क्या है। तो उपराष्ट्रपति पद में कौन-कौन भाग लेगा, चुनाव कैसे होगा और उनकी योग्यताएं क्या हैं, उपराष्ट्रपति बनने के लिए क्या योग्यता चाहिए, ये भारतीय संविधान के आर्टिकल 66 में उल्लेखित है। और इसमें बताया गया है कि अगर किसी को भी भारत का वाइस प्रेसिडेंट बनना है तो भारत का नागरिक हो, ये कैजुअल तो सब में कॉमन है, यहां पर भी 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो कोई भी व्यक्ति, तो वो उपराष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकता है। राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो। यहां पर यह नहीं कहा गया कि राज्यसभा का सदस्य हो, यहां पर कहा गया है कि राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो। उधर प्रेसिडेंट लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखते हो, वही प्रेसिडेंट बन सकते हैं और ये वाइस प्रेसिडेंट बन सकते हैं, ठीक है। दोनों ही पार्लियामेंट के मेंबर नहीं और किसी भी लाभ के पद पर ना हो, यह मैं आपको बता चुका। जो भी व्यक्ति उपराष्ट्रपति का पद धारण करेगा वो राज्यसभा का सभापति भी बाय डिफॉल्ट हो जाएगा। जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में काम करेंगे तब वह राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य नहीं करेंगे। अगर कभी ऐसा हो जाए कि उपराष्ट्रपति को प्रेसिडेंट का पद संभालना पड़ रहा है क्योंकि प्रेसिडेंट आकस्मिक रिक्ति हो गई उनके पद की, तब जब वो प्रेसिडेंट के पद पर है उपराष्ट्रपति, तब फिर वो राज्यसभा के सभापति के रूप में काम नहीं कर सकता। तब राज्यसभा के सभापति के रूप में कौन, कौन काम करेगा? तो राज्यसभा का उपसभापति उस वक्त राज्यसभा के सभापति के रूप में काम कर सकता है। उपराष्ट्रपति का निर्वाचन आर्टिकल 66 में चुनाव की बात की गई है, तो 66 के सब क्लॉज 1 में। आप तो सब क्लॉज छोड़ दो, आपको रेलवे के एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे सब क्लॉज, मेन आर्टिकल याद रखो।
यहां पे बताया गया है कि उपराष्ट्रपति का इलेक्शन कैसे होगा, तो इनका भी इलेक्शन इनडायरेक्ट होता है। और कौन-कौन भाग लेगा, तो लोकसभा और राज्यसभा के सभी सदस्य, सभी सदस्य वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में भाग लेते हैं। अब यहां पर राज्य की विधानमंडल की कोई बात नहीं की गई, मतलब राज्य में विधानसभा, विधान परिषद, यूनियन टेरिटरी में विधानसभा, ये प्रेस, ये वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते। वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में केवल लोकसभा और राज्यसभा, मतलब पार्लियामेंट। कौन सा मेंबर, नॉमिनेट या फिर इलेक्ट, नॉमिनेटेड मेंबर या फिर इलेक्टेड मेंबर, तो दोनों, सभी मतलब सभी, चाहे नॉमिनेट होकर आए चाहे इलेक्ट होकर आए, अगर वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है किसी भी हाउस का, लोकसभा या राज्यसभा का, तो वो वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेगा। तो वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पूरी पार्लियामेंट पार्टिसिपेट करती है, ये याद रख लीजिए। ओके, और राज्य, राज्य को क्रॉस कर दीजिए, राज्य से कोई पार्टिसिपेट नहीं करेगा। ठीक है, अब उपराष्ट्रपति का कार्यकाल, टेन्योर की बात करें तो आर्टिकल 67 में मेंशन, और इसमें बताया गया है कि उपराष्ट्रपति 5 वर्ष के लिए चुने जाते हैं। ओके, ठीक है, चुन लिए गए, लेकिन अगर बीच में इनको पद छोड़ना हो तो, तो ये अपना इस्तीफा राष्ट्रपति को देकर अपना पद छोड़ सकते हैं। राष्ट्रपति अपना इस्तीफा किसको दे रहा था? उपराष्ट्रपति को। और उपराष्ट्रपति को अपना इस्तीफा देना होगा तो ये किसको देंगे? राष्ट्रपति को। आर्टिकल 67 में टेन्योर की बात की गई। कंफर्म, ये मैं आपको बता ही चुका हूं, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में लोकसभा और राज्यसभा के मनोनीत सदस्य भी भाग लेते हैं, सभी मेंबर। किसके इलेक्शन में? वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन। आगे आइए, वाइस प्रेसिडेंट के पद की शपथ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 69 में दी गई। वाइस प्रेसिडेंट अपना इस्तीफा किसको देते हैं? प्रेसिडेंट को। तो वाइस प्रेसिडेंट अपने पद की शपथ भी प्रेसिडेंट के सामने लेते हैं, जबकि प्रेसिडेंट अपना इस्तीफा भले ही वाइस प्रेसिडेंट को देते, लेकिन प्रेसिडेंट अपने पद की शपथ चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के सामने लेते। तो उपराष्ट्रपति के पद की जो ओथ है, वाइस प्रेसिडेंट के पद की जो ओथ है, वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 69 में उल्लेखित है। और यहां पर बताया गया है कि उपराष्ट्रपति को उनके पद की शपथ भारत के राष्ट्रपति दिलवाते और राष्ट्रपति को ही इस्तीफा देकर उपराष्ट्रपति अपना पद छोड़ सकते। अब बात आती है कि अगर, ठीक है, ये तो वो केस जब उपराष्ट्रपति ने अपना इस्तीफा दे दिया, अगर उपराष्ट्रपति को उनके पद से हटाना हो तो, उपराष्ट्रपति को अगर उनके पद से हटाना हो, किसने भाग लिया था उनके इलेक्शन में? पार्लियामेंट, संसद, सही है।
अब अगर उपराष्ट्रपति को उनके पद से हटाना है तो राज्यसभा को यहां पर पावर थोड़ी ज्यादा, राज्यसभा में ऐसा प्रस्ताव लाया जाएगा कि भैया उपराष्ट्रपति को हटाना है, और चौदह दिन पहले उपराष्ट्रपति को इसकी सूचना देनी होगी कि हम राज्यसभा में आपके खिलाफ प्रस्ताव ला रहे हैं हटाने के लिए। सर लोकसभा में नहीं लाया जा सकता क्या? नहीं लाया जा सकता, कि सिर्फ राज्यसभा में आएगा, क्योंकि वो राज्यसभा के सभापति, तो राज्यसभा में आएगा। अगर वाइस प्रेसिडेंट को उनके पद से हटाना है तो ऐसा कोई बिल हटाने संबंधित राज्यसभा में अगर वो बिल सिंपल मेजोरिटी से पास हो जाता है तो फिर लोकसभा में उस प्रस्ताव को भेजा जाएगा, इनकी भी अनुमति चाहिए, मतलब लोकसभा में भी फिर वो पास हो जाए सिंपल मेजोरिटी से। अलग अलग अगर दोनों सदनों में बहुमत से वो पास हो जाता है लेकिन आएगा राज्यसभा में, तो फिर वाइस प्रेसिडेंट को उनके पद से हटा दिया जाए। सही है, शुरुआत राज्यसभा में होगी लेकिन लोकसभा की परमिशन चाहिए, मतलब वहां से भी पास होना पड़ेगा बाद। सही है, उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रावधान केवल राज्यसभा में ही लाया जा सकता है, यह मैं आपको बता चुका। इसके अलावा आर्टिकल इकहत्तर, अ, इकहत्तर को आपको याद रखना चाहिए, राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित अगर कोई भी विवाद उत्पन्न होता है, मतलब इनका इलेक्शन हो गया, अब बाद में कोई विवाद उत्पन्न हुआ तो उस पर सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में होगी और अंतिम डिसीजन सुप्रीम कोर्ट ही ले-, लेगा। आर्टिकल 71 राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के पद से संबंधित कोई भी विवाद होता है तो अंतिम डिसीजन सुप्रीम कोर्ट का होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखिएगा। तो यहां पर हमारे कवर हो जाते हैं राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों। इसके बाद हमारा सबसे लास्ट टॉपिक है संविधान संशोधन। देखिए संविधान संशोधन की बात करें तो रेलवे की प्रीवियस एग्जाम में यहां से भी हमने काफी सारे क्वेश्चन देखे हैं। शुरुआत में मैं आपको बता चुका हूं। यहां पर देखिए संविधान संशोधन की बात करें तो संविधान में चेंज किया जाना ही संविधान संशोधन कहलाता है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 368 में संविधान संशोधन की प्रक्रिया के बारे में बताया गया है और यह कहा गया है आर्टिकल 368 में कि संविधान में संशोधन का अधिकार इंडियन पार्लियामेंट के पास है। तो याद रखिएगा संशोधन कौन कर सकता है संविधान में, चेंज कौन कर सकता है, तो आर्टिकल 368 के तहत ये इंडियन पार्लियामेंट कर सकती है। अब दो प्रकार के संविधान संशोधन की बात की गई है आर्टिकल 368 में, दो तरीके की प्रोसीजर की बात की गई है। एक ऐसा संशोधन जो कि पार्लियामेंट में स्पेशल मेजोरिटी से अमेंडमेंट बिल को पास करवाकर किया जा सकता है, और सेकेंड अमेंडमेंट ऐसा है जहां पर पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस में स्पेशल मेजोरिटी तो चाहिए ही होगी, इसके अलावा आधे से अधिक राज्य की विधानमंडलों में सिंपल मेजोरिटी की भी आवश्यकता होगी। तो ये दो तरह के अमेंडमेंट के प्रोसीजर है जो कि आर्टिकल 368 में मेंशन किए गए हैं। ठीक है, आर्टिकल 368 संविधान संशोधन का अधिकार किसको देता है? इंडियन पार्लियामेंट को। अब आपके दिमाग में आएगा कि सर अमेंडमेंट में किस तरीके से कौन सा अमेंडमेंट किया जा सकता है या संविधान में कौन से ऐसे बदलाव है जो कि इस तरह से चेंज हो सकते हैं और संविधान में ऐसी कौन सी चीजें हैं जिनके लिए इस तरह के का अमेंडमेंट चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, आर्टिकल 368 दो तरह के संविधान संशोधन की बात करता है। सबसे पहला, जब पार्लियामेंट में सिंपल मेजोरिटी के अलावा स्पेशल मेजोरिटी की बात की जा सके। यहां पर यह समझिएगा कि संविधान के कुछ आर्टिकल्स ऐसे भी हैं जो कि पार्लियामेंट में सिंपल मेजोरिटी के द्वारा बदले जा सकते हैं। आर्टिकल 2 और 3 में चेंजेस करना है तो वो सिंपल मेजोरिटी से चेंज हो सकता है और उसके लिए आर्टिकल 368 का अमेंडमेंट नहीं चाहिए। आर्टिकल 368 के अमेंडमेंट में पहला वो चेंज जब पार्लियामेंट में स्पेशल मेजोरिटी से कोई भी अमेंडमेंट किया जा सकता है, जैसे फंडामेंटल राइट्स में अगर कोई चेंज करना है, directive principles of state policy में अगर कोई चेंज करना है, मौलिक कर्तव्यों में कोई चेंज करना है या फिर संविधान की प्रस्तावना या प्रियम्बल में कोई चेंज करना है, तो ये पार्लियामेंट की स्पेशल मेजोरिटी से इस तरह के अमेंडमेंट किए जा सकते हैं। सेकेंड, ऐसी चीजें जहां पर पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस में स्पेशल मेजोरिटी तो चाहिए ही होगी, इसके अलावा आधे से अधिक राज्यों के विधानमंडल में सिंपल मेजोरिटी भी चाहिए, तो वो अमेंडमेंट जो कि भारत में फेडरल सिस्टम को इफेक्ट करते हों, संविधान में जो फेडरल सिस्टम से संबंधित जो प्रावधान है उनमें बदलाव से संबंधित जो भी अमेंडमेंट आएगा उसके लिए ये टफ प्रोसीजर चाहिए होगी अमेंडमेंट की। फॉर एग्जाम्पल, प्रेसिडेंट के जो निर्वाचक मंडल है अगर उसमें कोई चेंज करना है, क्योंकि उसमें राज्य का भी इन्वॉल्व, राज्य भी इन्वॉल्व रहते हैं, तो राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में अगर कुछ चेंज करना है तो राज्य भी इफेक्ट होंगे, सेंट्रल भी होगा, तो यहां पर इस तरीके का अमेंडमेंट चाहिए होगा। अनुसूची 4, शेड्यूल 4 जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, वहां पर राज्यों में राज्यसभा के लिए सीटों का आवंटन किया गया है। अगर उसमें कुछ चेंज करना है तो इस तरीके का अमेंडमेंट चाहिए होगा। सेवेंथ शेड्यूल में यूनियन, स्टेट और कंकरेंट लिस्ट के सब्जेक्ट में कुछ चेंज करना है तो इस तरीके का चेंज चाहिए होगा। For example GST, okay. Supreme court या फिर हाई कोर्ट के जजेस की नियुक्ति या फिर इनकी प्रोसीजर से संबंधित कोई भी उपबंध है और उसको बदलना है तो फिर इस तरीके का अमेंडमेंट चाहिए होगा।
ऑल ओवर फेडरल सिस्टम को जो इफेक्ट करते हो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, ऐसी चीजों को अगर बदलना है तो इस तरीके का अमेंडमेंट चाहिए होगा, जहां पर आधे से अधिक राज्यों के विधानमंडल में भी सिंपल मेजोरिटी से ऐसे बिल को पास होना चाहिए जो कि पार्लियामेंट में स्पेशल मेजोरिटी से पहले पास हो चुका है। ठीक है, अब हम बात करेंगे कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में अभी तक जो अमेंडमेंट हुए, क्योंकि क्वेश्चन वहीं से आना है। ये मैंने आपको स्टार्टिंग थोड़ा सा बता दिया है क्योंकि आर्टिकल 368 पूछा जाता है, तो अगर वहां से क्वेश्चन आता तो आपका क्लियर हो जाता। अब हम बात करते हैं कि अमेंडमेंट कौन कौन से इंपॉर्टेंट है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो आज तक हुए हैं। तो देखिए, अभी तक भारतीय संविधान में 106 बार संशोधन किया जा चुका है, मतलब 106 अमेंडमेंट एक्ट लाया गया था लास्ट ईयर 2023 में। अब हम पूरे 106 तो पढ़ेंगे नहीं, लेकिन जो मेन मेन हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं उन पर एक बार नजर डालेंगे। ओके, तो देखिए सबसे पहला है पहला संविधान संशोधन 1951 में हुआ था। संविधान के लागू होने के एक साल बाद ही पहला संविधान संशोधन किया गया था 1951 में। किससे संबंधित है? तो 1951 में पहला संविधान संशोधन जमींदारी उन्मूलन कानून से संबंधित है। इस संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान में नाइन्थ शेड्यूल को जोड़ा गया था। जो मूल संविधान था उसमें आप सभी जानते हैं आठ ही शेड्यूल थे, आठ ही अनुसूचियां थी। नवी अनुसूची जोड़ी गई थी भारतीय संविधान में पहले संविधान संशोधन के माध्यम से। ठीक है, किसानों के हित को ध्यान में रखते हुए भूमि संबंधित कानूनों को नवी अनुसूची में डाला गया। आजादी के समय देखिए जमींदारी प्रथा को खत्म करने के लिए गवर्नमेंट जो उस वक्त अस्तित्व में आई थी 1950 के आसपास, वो लगातार 1949 से जमींदारी उन्मूलन के लिए कानून बना रही थी। उस केस में उस वक्त जो बड़े-बड़े जमींदार थे जिनकी भूमि बहुत ज्यादा थी, उनसे भूमि लेकर छोटे किसानों को आवंटित की जा रही थी। लेकिन उस वक्त क्या है, संपत्ति का अधिकार जो राइट टू प्रॉपर्टीज था वो मौलिक अधिकारों में शामिल था और मौलिक अधिकारों को छीना नहीं जा सकता, ये न्यायालय में वाद योग्य। तो जो जमींदार थे जिनकी भूमि गवर्नमेंट छीन रही थी इन कानूनों के द्वारा, वो पहुंच जाते हैं कोर्ट। जब वो कोर्ट चले आते हैं तो कोर्ट उनके फेवर में डिसीजन दे देता है, क्योंकि संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार था। तब गवर्नमेंट बोलता है कि गवर्नमेंट को लगता है कि यार directive principles of state policy, जो कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व है, जो कि वेलफेयर स्टेट को स्थापित करने के लिए जरूरी है, कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए जरूरी है, उसके लिए हमें इन जमींदारों की जमीन लेनी पड़ेगी ताकि हम आ, जो छोटे किसान हैं जिनके पास जमीन नहीं है उनको आवंटित कर सके। इकोनॉमिकल बैलेंस बनाना था उस वक्त। तो अब अगर जमींदारी उन्मूलन कानून को लागू नहीं किया जाता तो ये बैलेंस नहीं बनाया जा सकता। तब गवर्नमेंट पहला संविधान संशोधन करती है 1951 में और नाइन्थ शेड्यूल को जोड़ती है और ये कहती है कि नाइन्थ शेड्यूल में जो भी कानून को हम रखेंगे उसको न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। तो जमींदारी उन्मूलन कानूनों को नाइन्थ शेड्यूल में जोड़ना शुरू किया गया। शुरुआत में तेरह ही कानून थे, लेकिन आगे चलकर क्या है, जो बाद में गवर्नमेंट आई उन्होंने इसका मिसयूज भी किया। इसलिए 1980 के आसपास सुप्रीम कोर्ट ने यह बोल दिया था कि भाई नाइन्थ शेड्यूल में जो सब्जेक्ट है उनकी भी न्यायिक समीक्षा की जा सकती है, वो भी न्यायालय में वाद योग्य। ठीक है, लेकिन शुरुआत में नाइन्थ शेड्यूल को जोड़ा गया था जमींदारी उन्मूलन कानून के लिए। ये फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में 1951 में लाया गया। कंफर्म? आगे आ जाएं। फिर होता है एक और इंपॉर्टेंट, 106 हो चुके हैं लेकिन मैं आपको मेन मेन बता रहा हूं जो कि एग्जाम में सबसे ज्यादा बार रिवाइज होते हैं। सेकेंड है हमारे पास सेवेंथ अमेंडमेंट एक्ट 1956। सातवें संविधान संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान में भाग सात को हटाया गया था, जो कि भारतीय क्षेत्रों को चार पार्ट में डिवाइड करते हैं। ठीक है, part A B C D में डिवाइड करते हैं भारतीय क्षेत्र को। सातवां संविधान संशोधन किया गया 1956 में और भारत में राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश पर 14 राज्य और 6 यूनियन टेरिटरीज बनाई गई। जब 14 राज्य और 6 यूनियन टेरिटरीज बन गई तो भाग सात में जो भारत के क्षेत्र डिवाइड थे ए बी सी डी, उनका काम खत्म हो जाता है, तो भाग सात को खत्म कर दिया जाता है 1956 के सेवेंथ अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा और भारत में 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश बनाए जाते हैं। इसके बाद आता है 21वां संविधान संशोधन 1967। 21वें संविधान संशोधन 1967 की बात करते हैं तो ये भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में बदलाव करता है। किसमें? आठवीं अनुसूची में। अब दिमाग में आएगा आठवीं अनुसूची किससे रिलेट करती है, तो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची संवैधानिक भाषाओं की बात करती है जिन्हें संविधान की तरफ से दर्जा दिया गया है, ऑफिशियल लैंग्वेजेस की बात करती है। जो मूल संविधान में आठवीं अनुसूची थी उसमें केवल चौदह लैंग्वेज ही शामिल थी, लेकिन पंद्रहवीं लैंग्वेज के रूप में सिंधी भाषा को भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया पंद्रहवीं भाषा के रूप में इक्कीसवें संविधान संशोधन 1967 के तहत।
अभी भारतीय संविधान में बाईस भाषाएं एट्थ शेड्यूल में, मूल संविधान में चौदह थी, तो पंद्रहवीं सिंधी जुड़ी इक्कीसवें अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा 1967। आपके दिमाग में आएगा बाकी की सात कब जुड़ी, तो उनकी भी बात कर लेते हैं। देखिए मूल संविधान की अगर हम बात करते हैं तो चौदह लैंग्वेजेस थी, कौन कौन सी? असमिया, बांग्ला, गुजराती, Hindi, कन्नड़, कश्मीरी, मलयालम, मराठी, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, तमिल, तेलुगु और उर्दू। पंद्रहवीं लैंग्वेज के रूप में जुड़ी सिंधी लैंग्वेज, कब? 21 अमेंडमेंट एक्ट 1967। इसके बाद 71th अमेंडमेंट एक्ट होता है आगे चलकर 1992 में, यहीं बता दे रहा हूं, नोट कर लेना। 71th अमेंडमेंट एक्ट होता है 1992 में, और कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली ये तीन और लैंग्वेजेस जुड़ती है आठवीं अनुसूची में। इनको मिलाकर हो जाती है कितनी? अठारह लैंग्वेज। आगे चलकर 92 अमेंडमेंट एक्ट होता है 2003 में, और चार और लैंग्वेजेस यहां पर जोड़ी जाती है, बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली। तो चार और जुड़ी तो अठारह और चार कितनी हो गई? बाईस। वर्तमान में भारतीय संविधान में बाईस लैंग्वेजेस देखने को मिलती है एट्थ शेड्यूल। ये पूछा जाता है कि आखिरी बार चार लैंग्वेजेस कौन कौन सी जोड़ी गई? बोडो, डोंगरी, मैथिली और संथाली। ठीक है, ट्वेंटी वन अमेंडमेंट एक्ट बता दिया, सेवेंटी वन पता चल गया और नाइन्टी टू भी पता चल गया। आगे आ जाए, इसके बाद आता है फोर्टी टू अमेंडमेंट एक्ट। बयालीसवें संविधान संशोधन की बात करते हैं भारतीय संविधान में, तो बयालीसवां संविधान संशोधन मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहलाता है, इसे कहा जाता है लघु संविधान। ठीक है, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन ये हुआ था 1976 में। संविधान को एक बार फिर से बहुत सारी चीजें उसमें बदली गई, जो जो कमियां थी सबको दूर करने का प्रयास किया गया 42 अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से, इसीलिए इसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। कब लागू हुआ था? इमरजेंसी के समय में 1976। सबसे पहली चीज जो यहां पर की गई, मौलिक कर्तव्य जोड़े गए भारतीय संविधान। मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य नहीं थे। बयालीसवें अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से मौलिक कर्तव्यों को पार्ट फोर ए में जोड़ा गया। यह भी इंपॉर्टेंट है। कहां पर? पार्ट फोर ए, और एक नया आर्टिकल इसमें इंक्लूड किया गया, आर्टिकल 51 ए। लेकिन यहां पर भी एक छोटा सा इंटरेस्टिंग फैक्ट याद रखिएगा कि जब फंडामेंटल ड्यूटीज जोड़ी गई, मौलिक कर्तव्य जोड़े गए, मौलिक कर्तव्य बोला ना मैंने, ठीक है, मौलिक कर्तव्य या फंडामेंटल ड्यूटीज जब जोड़ी गई थी 42 अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से, तब केवल 10 फंडामेंटल ड्यूटीज ही जोड़ी गई थी। अभी वर्तमान में यहां पर 11 फंडामेंटल ड्यूटीज है। जो 11वां फंडामेंटल ड्यूटीज थी उसको जोड़ा गया था 86 अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से 2002 में। माता पिता का यह कर्तव्य है कि वो अपने 14 साल तक के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा से वंचित नहीं करेंगे, वो 11वां मौलिक कर्तव्य।
ओके, 86 अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से जोड़ा गया था 2002 में। ये पूछा जाता है एग्जाम में स्पेशली। हम आगे बात करेंगे जब 86 अमेंडमेंट एक्ट को पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पर समझिए 42 अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा फंडामेंटल ड्यूटीज को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जोड़ा गया, भाग 4ए में, आर्टिकल 51 ए में। ओके, 10 जोड़े गए थे और अब कितने हैं? 11। इसके अलावा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की जो प्रम्बल है उसमें समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता वर्ड को जोड़ा गया। किस संविधान संशोधन के माध्यम से? 42 अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से। आगे लोकसभा और विधानसभा का कार्यकाल जो अभी तक आजादी के बाद से 5 साल का था, उसको यहां पर बढ़ाकर 6 साल का कर दिया जाता है। हालांकि 44 अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा फिर से 5 साल कर देंगे, लेकिन 42 में इसको एक बार 6 साल के लिए भी किया गया। और इसके अलावा यह भी प्रावधान किया गया है कि अगर प्रेसिडेंट के पास मंत्रिमंडल पार्लियामेंट में पास करके कोई भी बिल भेजती है तो राष्ट्रपति मंत्रिमंडल को आ, उसे पास करने के लिए बाध्य है और इसके अलावा मंत्रिमंडल की सलाह मानने के लिए बाध्य होगा, माननी ही पड़ेगी। ये प्रावधान किया गया 42 अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा। मिनी कॉन्स्टिट्यूशन आगे चलकर 44 अमेंडमेंट एक्ट लाया जाता है 1978। चौवालीसवें संविधान संशोधन की बात करते तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज राइट टू प्रॉपर्टी, जिसकी अभी हम बात कर रहे थे जब पहले अमेंडमेंट को हमने पढ़ा था, वो संपत्ति का अधिकार पहले मौलिक अधिकार था, लेकिन 44 अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा 1978 में संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटाकर आर्टिकल 300 ए में शामिल कर दिया गया। रेलवे में काफी बार क्वेश्चन पूछा गया संपत्ति के अधिकार को कहां शामिल किया गया, तो 300 ए में रखा गया और एक लीगल राइट बनाया गया। पहले ये फंडामेंटल राइट था और अब आर्टिकल 300 ए में एक लीगल राइट। इसके अलावा आर्टिकल 352 में तीन तरीके से जो नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर करने का प्रावधान था, आंतरिक अशांति और युद्ध और बाह्य आक्रमण, उसमें से आंतरिक अशांति वर्ड को हटा दिया गया आगे चलकर 44 अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से, और उसकी जगह सशस्त्र विद्रोह वर्ड को जोड़ा गया आर्टिकल 352 नेशनल इमरजेंसी। अब तीन तरीके से नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर की जा सकती है, सशस्त्र विद्रोह, युद्ध और बाह्य आक्रमण। पहले सशस्त्र विद्रोह की जगह कौन सा वर्ड था? आंतरिक अशांति, इसको हटाया गया 44 अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से। राष्ट्रपति मंत्रिमंडल की सलाह को एक बार पुनर्विचार के लिए भेज सकता है। पिछले जो 42 अमेंडमेंट एक्ट में क्या किया गया था कि सलाह मानने के लिए बाध्य था, लेकिन यहाँ पर प्रेसिडेंट को थोड़ी रिलीफ दी गई कि भाई एक बार आप पुनर्विचार के लिए भेज सकते हो, लेकिन वापस आता है तो फिर आप सलाह मानोगे, ठीक है। और वही लोकसभा और विधानसभा का कार्यकाल जो 42 अमेंडमेंट एक्ट में 6 साल किया गया था 5 से, उसको फिर से कितने साल कर दिया गया, 5 साल। यह है 44 अमेंडमेंट एक्ट 1978 में लाया गया। इसके बाद आता है 52 अमेंडमेंट एक्ट, बावनवा संविधान संशोधन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, 1985 में किया गया था। इसके तहत भारतीय संविधान में 10वीं अनुसूची जोड़ी गई। देखिए मूल संविधान में 8 अनुसूची थी, नवी अनुसूची फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट से जुड़ी और 10वीं अनुसूची जुड़ी बावनवें संविधान संशोधन। दल बदल संबंधित कानून को 10वीं अनुसूची में रखा गया। क्या है सर? तो क्या होता था पहले, क्या होता था कि अगर कोई कैंडिडेट किसी पार्टी से जीत के आता था तो पद की लालच में या पैसे के लालच में किसी और पार्टी में शामिल हो जाता था जीतने के बाद। ओके, तो यार इससे जो गवर्नमेंट स्थिर मिलना चाहिए देश को मिल नहीं पा रही थी, इसलिए बावनवा संविधान संशोधन 1985 में किया गया, 10वीं अनुसूची जोड़ी गई और दल बदल कानून को इसमें रखा गया। और यह कहा गया कि अब कोई भी अगर कैंडिडेट किसी पार्टी के चुनाव चिन्ह पर जीत के आता है और वो चुनाव जीतने के बाद अपनी पार्टी चेंज कर लेता है, या फिर जब वोटिंग होती है लोकसभा में या विधानसभा में तो अपनी पार्टी गाइडलाइन के विरुद्ध वोट देता है, या फिर वोट देते वक्त उपस्थिति नहीं रहता है, मतलब पार्टी को धोखा दे रहा है, तो ऐसे केस में उसको अयोग्य घोषित किया जा सकता है, डिस्क्वालीफाइड किया जा सकता है। यहां पर एक क्वेश्चन आता है, दल बदल के आधार पर अयोग्यता का फैसला कौन करेगा? तो लोकसभा में लोकसभा स्पीकर करते हैं और विधानसभा में विधानसभा स्पीकर, ठीक है, मतलब स्पीकर ऑफ जो भी हाउस है वो, ठीक है। इसके तहत भारतीय संविधान में 10वीं अनुसूची जोड़ी गई थी और दल बदल विरोधी कानून इसे कहा जाता है 10वीं अनुसूची में। यहां पर यह प्रावधान भी किया गया था कि अगर कोई भी पार्टी के टू अपॉन थ्री मेंबर अपनी पार्टी को एक साथ छोड़ के किसी और पार्टी में जाते हैं, वन अपॉन थ्री था ये पहले, वन अपॉन थ्री मेंबर अगर एक साथ अपनी पार्टी छोड़कर किसी और पार्टी में चले आते हैं तो फिर उनको दल बदल के आधार पर डिस्क्वालीफाइड नहीं किया जाएगा, उसे मर्जर माना जाएगा। लेकिन जब 91 अमेंडमेंट एक्ट हम पढ़ेंगे 2003 में हुआ था, उस समय क्या किया गया, 91 अमेंडमेंट एक्ट के तहत कि ये वन अपॉन थ्री को टू अपॉन थ्री कर दिया गया कि अब अगर टू अपॉन थ्री मेंबर किसी पार्टी को छोड़ के जाएंगे या उससे ज्यादा तो मर्जर माना जाएगा, लेकिन इससे कम है तो फिर वो डिस्क्वालीफाइड किए जा सकते हैं दल बदल कानून के आधार पर, ठीक है। इसके बाद आता है 61 अमेंडमेंट एक्ट 1989। 61 अमेंडमेंट एक्ट की बात करें तो इसके द्वारा भारत में मतदान की आयु, वेरी बहुत इंपॉर्टेंट है ये पूछा जाता है, इसके द्वारा भारत में मतदान की आयु जो पहले 21 वर्ष थी 1989 से पहले, इस संशोधन के द्वारा उसको घटाकर 18 वर्ष किया गया।
पहले मतदान की आयु 21 साल थी, इसको घटाया और कितने साल किया गया? 18 साल। 61 अमेंडमेंट एक्ट 1989। ओके, यहां पर जो चेंज आया है वो आर्टिकल 326 में आया है, क्योंकि संविधान का आर्टिकल 326 वयस्क मताधिकार की बात करता है कि वयस्कता के आधार पर देश में व्यक्ति को वोट देने का अधिकार मिलेगा। वयस्कता की एज जो पहले 21 वर्ष थी वो कितनी कर दी गई? 18 वर्ष, 61 अमेंडमेंट एक्ट 1989 के द्वारा। फिर आता है 73 अमेंडमेंट एक्ट 1992, तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायती राज व्यवस्था की बात करता है, पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा देता है। ग्रामीण स्थानीय स्वशासन है पंचायती राज। तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन 1992 के तहत पंचायत की शक्तियां और उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज है उनको निर्धारित किया गया। और भारतीय संविधान के भाग 9 में आर्टिकल 243 से लेकर 243 ओ तक के प्रावधान पंचायती राज से संबंधित डाले गए और एक नई शेड्यूल जोड़ी गई, इलेवेंथ शेड्यूल। तो first schedule first amendment act, दसवीं शेड्यूल बावनवा संविधान संशोधन दल बदल और ग्यारहवीं अनुसूची पंचायती राज 73 अमेंडमेंट एक्ट 1992। त्रिस्तरीय पंचायती राज की ये बात करता है और पंचायतों को संवैधानिक दर्जा प्रदान करता है। ग्यारहवीं अनुसूची में 29 सब्जेक्ट डिक्लेयर किए गए हैं जिस पर पंचायतों को डिसीजन लेने की शक्ति दी गई है। कितने सब्जेक्ट है? 29 सब्जेक्ट। ओके, तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम 1992 कंफर्म। ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई भारतीय संविधान में, त्रिस्तरीय पंचायती राज की बात करता है, संवैधानिक दर्जा। फिर आता है 74 अमेंडमेंट एक्ट 1992। चौहत्तरवें संविधान संशोधन की बात करें 1992 की, तो जैसे वो पंचायती राज से संबंधित था, तिहत्तरवां संविधान संशोधन वो भी 1992 में हुआ था। उसी ईयर में चौहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया जो नगरीय स्थानीय स्वशासन की बात करता है। पंचायती राज ग्रामीण स्थानीय स्वशासन था, ये नगरीय स्थानीय स्वशासन, मतलब नगर पालिकाओं को उनकी शक्तियां और लाइबिलिटीज को, उनके जो दायित्व हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, उनको निर्धारित करता है। ठीक है, टू एक नया भाग यहां पर जोड़ा जाता है, भाग नौ ए, और पंचायती राज को शामिल, नगर पालिकाओं को शामिल किया जाता है 243 ओ से लेकर 240, सॉरी ओ तक पंचायती राज के प्रावधान थे, 243 से लेकर 243 ओ तक, ओ के बाद आता है पी, तो 243 पी से लेकर 243 जेड जी तक के प्रावधान नगर पालिकाओं से संबंधित है। ओके, नाइन्थ ए नया पार्ट जुड़ा इसमें और भारतीय संविधान में ट्वेल्थ शेड्यूल को जोड़ा गया जो कि नगर पालिकाओं से संबंधित है। यह आखिरी अनुसूची है भारतीय संविधान। अभी भारतीय संविधान में बारह अनुसूचियां हैं, बारहवीं नगर पालिकाओं से संबंधित, और बारहवीं अनुसूची में नगर पालिकाओं को अठारह सब्जेक्ट दिए गए हैं जिन पर वो डिसीजन ले सकती है। अठारह सब्जेक्ट पर नगर पालिकाओं को शक्ति दी गई। ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज को उनतीस विषय पर पावर दिए गए थे। इसके बाद आता है एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट एक्ट दो हज़ार दो। आपको पता है ग्यारहवां जो मौलिक कर्तव्य जिसको मैंने आपको बताया था चौदह वर्ष तक के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा प्रदान करेंगे उनके माता पिता का कर्तव्य, वो यहीं पर जोड़ा गया था। लेकिन यहां पर फंडामेंटल राइट में आर्टिकल 21 ए जोड़ा गया था। राइट टू लाइफ में आर्टिकल 21 ए बनाया और वो जोड़ा गया कि 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को प्राथमिक और निःशुल्क शिक्षा का अधिकार उनका मौलिक अधिकार है, और उसी में जोड़ा गया मौलिक कर्तव्य में ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य। ठीक है, इसे याद रखिएगा। 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को प्राथमिक और निःशुल्क शिक्षा का अधिकार किस संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया था? 86 अमेंडमेंट एक्ट 2002। कंफर्म। फिर आता है 91th अमेंडमेंट एक्ट 2003। इक्यानवे संविधान संशोधन की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कि इक्यानवा संविधान संशोधन की, तो इक्यानवे संविधान संशोधन में लोकसभा और विधानसभा की कुल सदस्य संख्या का एक परसेंटेज निर्धारित किया गया कि इससे बड़ी मंत्री परिषद नहीं होना चाहिए। पहले क्या होता था कि मंत्री परिषद में मंत्री भरे ही जा रहे, मतलब आप समझिए जितनी लोकसभा की सदस्य संख्या उसमें से सौ, डेढ़ सौ, दो सौ तो मंत्री बन रहे, मंत्री परिषद इतनी बड़ी बन रही। लेकिन इक्यानवा संविधान संशोधन किया गया 2003 में और यह कहा गया कि मंत्री परिषद का आकार लोकसभा और राज्य की विधानसभा की जो कुल सदस्य संख्या है उनसे 15 परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर किसी विधानसभा में 100 सदस्य हैं तो मंत्री परिषद में केवल 15 ही मेंबर हो सकते, आया समझ में, उससे ज्यादा नहीं होंगे। तो ये 15% निर्धारित की गई कि लोकसभा और राज्य की विधानसभा की कुल सदस्य संख्या का 15% से ज्यादा मंत्री परिषद काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की संख्या नहीं होनी चाहिए। और इसके अलावा दल बदल में वन अपॉन थ्री जो था उसको बढ़ाकर टू अपॉन थ्री कर दिया था, अभी मैंने आपको बताया, वो भी 91 अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से ही किया गया। कंफर्म। 92 अमेंडमेंट एक्ट मैंने आपको बताई है 2003 वाला।
92 अमेंडमेंट एक्ट कमेंट में बताइएगा कि मैंने आपको क्या पढ़ाया, ठीक है ना। 92 अमेंडमेंट एक्ट में किसका प्रावधान किया गया वो भी मैंने आपको बताया था। इसके बाद हम चलते हैं सोवे संविधान संशोधन पर, 2015 में किया गया। सोवा संविधान संशोधन अगर हम देखते हैं, यहाँ के बाद हमको 106 तक पूरे पढ़ने पड़ेंगे क्योंकि लास्ट के पूछे जाते हैं। सोवे संविधान संशोधन 2015 के माध्यम से बांग्लादेश के साथ सीमा का जो डिस्प्यूट था उसको खत्म किया गया और जो कुछ इनक्लेव्स थे बांग्लादेश और भारत की सीमा में एक दूसरे देशों को, उनको एक दूसरे को हैंडओवर किया गया। क्या था कि भारत की और बांग्लादेश की सीमा पे बहुत सारे बांग्लादेशी गांव थे जो कि भारतीय टेरिटरी के अंदर आ रहे थे, भारत के बहुत सारे क्षेत्र थे जो कि बांग्लादेश की टेरिटरी के अंदर आ रहे थे, तो इनको बदला अदला बदली की गई। तो सोवा अमेंडमेंट एक्ट 2015 में लाया गया था। भारत और बांग्लादेश की लैंड बॉर्डर का जो डिस्प्यूट था, जो इनक्लेव्स का अदला बदली थी, उससे संबंधित था, ठीक है। सबसे पहले वैसे 1974 में भी बांग्लादेश और भारत ऐसा प्रयास कर चुके थे और 2011 में फाइनली इसके लिए एक प्रोटोकॉल पर भी हस्ताक्षर हुए थे। अब 2015 में सोवा संविधान संशोधन इंडियन गवर्नमेंट ने किया, जो कि 119वें संविधान संशोधन विधेयक के रूप में लोकसभा राज्यसभा में लाया गया था। लेकिन जब ये पास हो गया तो ये संविधान में सोवे संविधान संशोधन के रूप में शामिल हुआ। चार राज्यों के इनक्लेव्स की अदला बदली हुई भारत में, असम, पश्चिम बंगाल, मेघालय और त्रिपुरा, ये चार राज्य इफेक्ट हुए थे, ठीक है ना। जैसे असम में कुछ इनक्लेव्स थे हमारे पास, पश्चिम बंगाल के कुछ इनक्लेव्स थे, इसके अलावा मेघालय और त्रिपुरा के अंदर कुछ इनक्लेव्स थे बांग्लादेश के, तो इनकी अदला बदली की गई। सोवा संविधान संशोधन आप तो इतना ही याद रखो, भारत और बांग्लादेश की लैंड बॉर्डर के डिस्प्यूट को खत्म करने से संबंधित है। फिर आता है 101वां संविधान संशोधन अधिनियम 2016 में लाया गया। 101वां संविधान संशोधन अधिनियम की बात करें तो यह गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स से संबंधित है। ये आपको पता है किस तरह का संविधान संशोधन है। ये जब पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस में स्पेशल मेजोरिटी भी चाहिए होगी और आधे से अधिक राज्यों की विधानमंडल में सिंपल मेजोरिटी से भी इस बिल को पास किया गया हो। क्यों? क्योंकि ये फेडरल सिस्टम को इफेक्ट करता है। सेवेंथ शेड्यूल जो कि स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट की बात करता है, उसमें चेंजेस से संबंधित था। तो गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स से संबंधित कौन सा संविधान संशोधन है? तो ये 101वां संविधान संशोधन है, 2016 में किया गया, ठीक है। फिर आता है 102वां संविधान संशोधन 2018 में किया गया।
102वें संविधान संशोधन की अगर हम बात करते हैं तो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया गया। इससे पहले अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग को संवैधानिक दर्जा था। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग भारत में एक निकाय तो था लेकिन वैधानिक निकाय था, संवैधानिक दर्जा नहीं था। तो 102वें संविधान संशोधन के माध्यम से राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को नेशनल आ, जो बैकवर्ड कास्ट है, है ना, बैकवर्ड कास्ट, उनको एक कमीशन के रूप में यहाँ पर आ, मान्यता दी गई, एक संवैधानिक संस्था के रूप में मान्यता दी गई। संसद ने 1993 में ही देखिए राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग अधिनियम बना दिया था और उसके आधार पर 1993 में ही राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग बन चुका था। लेकिन अब संवैधानिक दर्जा मिला है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को 102वें संविधान संशोधन के माध्यम से, ठीक है ना। और यह भी प्रावधान कर दिया गया था इसमें कि भाई राष्ट्रपति को यह अधिकार है या सेंट्रल गवर्नमेंट को यह अधिकार है कि वो भारत में किसी भी जाति को पिछड़ा वर्ग में इंक्लूड कर सकती है। सुनना, किसको अधिकार है, सेंट्रल को या फिर राष्ट्रपति, ठीक है। इसके लिए आर्टिकल 338 बी ये जोड़ा गया जिसमें राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का उल्लेख है कि ये संवैधानिक दर्जा है। और 342 ए में यह प्रावधान कर दिया गया कि प्रेसिडेंट को यह अधिकार है कि वो देश में किसी भी जाति को पिछड़ा वर्ग घोषित कर सकते। लेकिन यहां पर एक प्रॉब्लम हो जाती है कि इनडायरेक्टली गवर्नमेंट का कोई ऐसा उद्देश्य नहीं था, पर इनडायरेक्टली जब ये जोड़ दिया गया कि प्रेसिडेंट को अधिकार है कि वो किसी भी जाति को पिछड़ा वर्ग में इंक्लूड कर सकता है सेंट्रल गवर्नमेंट के माध्यम से, तो राज्य जो जातियों को पिछड़ा वर्ग का दर्जा देती है उनका दर्जा गलती से छिन गया। इसको सुधारने के लिए आगे चलकर 105वां संविधान संशोधन किया गया। मैं आपको आगे बताऊं, अभी तो ये समझ लो कि 102वां संविधान संशोधन राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा प्रदान करता है। किस आर्टिकल में? तो आर्टिकल 338 बी के तहत, ठीक है ना। ये हो गया 103, 102वां संविधान संशोधन। इसके बाद 104वां संविधान संशोधन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, 2020 में किया गया था। 104वें संविधान संशोधन की बात करते हैं तो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को, ठीक है ना, के अलावा देखो 10 वर्षों के लिए यह संविधान संशोधन अनुसूचित जाति और जनजातियों के लिए लोकसभा और राज्य की विधानसभाओं में दिए जाने वाले आरक्षण को 10 वर्षों के लिए बढ़ाता है। यहां पर आपको एक और संविधान संशोधन को ऐड कर लेना चाहिए जो कि हमारा यहां पर छूट रहा है। यह है 103वां संविधान संशोधन, ठीक है। अगर हम 103वें संविधान संशोधन की यहां पर बात करते हैं तो 102 हो गया, ठीक है। 103वां संविधान संशोधन।
इसकी बात करते हैं तो 103वें संविधान संशोधन के आधार पर ईडब्ल्यूएस को आरक्षण दिया गया है 10 percent. EWS economically weaker section, वो लोग जो कि अनुसूचित जाति, जनजाति और ओबीसी के अलावा हैं, मतलब जनरल वालों, अनरिजर्व वालों, ठीक है ना। तो अनरिजर्व के जो लोग थे आपको पता है 10 परसेंट उनको आरक्षण दिया गया था शैक्षणिक संस्थाओं में और सरकारी नौकरियों में। तो ईडब्ल्यूएस को 10 परसेंट आरक्षण यहाँ पर मेंशन नहीं है, शायद उसकी पीपीटी नहीं लगी है, लेकिन मैं आपको यहीं पर बता देता हूं कि 103वें संविधान संशोधन के माध्यम से इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन ईडब्ल्यूएस जो अनरिजर्व से आते उनको 10 परसेंट आरक्षण सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा दिया गया है शैक्षणिक संस्थाओं में और इसके अलावा आ, सरकारी नौकरियों में, ठीक है। अब 104वां संविधान संशोधन क्या होता है कि अनुसूचित जाति और जनजाति को आरक्षण की सीमा 2020 में खत्म हो रही थी, शैक्षणिक संस्थाओं में भी और सरकारी नौकरियों में। इनको जो आरक्षण है वो 2020 में क्योंकि खत्म हो रहा था तो इनके आरक्षण को 10 साल के लिए फिर से बढ़ाया गया। किनके आरक्षण को? अनुसूचित जाति और जनजाति के आरक्षण, ठीक है ना। 10 साल के लिए आगे कंटिन्यू किया गया। सोवे एक सौ चारवें संविधान संशोधन के माध्यम से 2020 में आर्टिकल 334 में परिवर्तन होगा, क्योंकि वही अनुसूचित जाति जनजाति के आरक्षण से संबंधित बात करता है। इसके अलावा आर्टिकल 331 के तहत लोकसभा में जो दो एंग्लो इंडियन सीट मनोनीत सीट थी जो कि प्रेसिडेंट करते थे उनको भी खत्म किया गया, और साथ ही साथ राज्य की विधानसभा में जो एक एंग्लो इंडियन को मनोनीत राज्य के राज्यपाल करते थे उनकी सीट को भी खत्म किया गया। देखिए आपको पता है लोकसभा की अधिकतम सीट पांच सौ बावन थी, लेकिन दो एंग्लो इंडियन की सीट्स खत्म कर दी गई है एक सौ चारवें संविधान संशोधन के द्वारा, तो अब लोकसभा की अधिकतम सीट 550 है। और राज्य की विधानसभा में तो ऐसे भी अलग अलग रहती है, पर एक एंग्लो इंडियन सीट होती है जिसकी नियुक्ति राज्य में राज्यपाल करते हैं, मनोनीत सीट है, तो उसको भी खत्म कर दिया गया। तो एंग्लो इंडियन सीटें खत्म हो गई और जो अनुसूचित जाति और जनजाति, यहाँ पर एक कंफर्म कीजिएगा एक लाइन, शायद मैंने आपको कुछ गलत बोल दी हो। लोकसभा और राज्य की विधानसभा में जो आरक्षण है ना वो 10 साल के लिए बढ़ाया गया है, शैक्षणिक संस्थाओं की बात नहीं हो रही है। लोकसभा और राज्य की विधानसभा में जो 10 परसेंट आरक्षण है अनुसूचित जाति और जनजाति को दिया गया है भारतीय संविधान में, वो 2020 तक खत्म हो रहा था, तो उसको बढ़ाया गया है कितने साल के लिए? 10 साल के लिए। एक तो ये हो गया और दूसरा एंग्लो इंडियन सीट। समझ में आ गया? यहाँ पर इस पीपीटी हमारे पास शायद नहीं आ पाई इसलिए मुझे कंफ्यूजन हो गया था, तो इसे करेक्ट कर लीजिएगा। 103वां संविधान संशोधन किसकी बात करता है? ईडब्ल्यूएस को 10 परसेंट आरक्षण की, और 104वां संविधान संशोधन 2020 लोकसभा राज्य की विधानसभाओं में अनुसूचित जाति जनजाति के आरक्षण को 10 साल के लिए बढ़ाता है, और एंग्लो इंडियन सीटों को खत्म करने की बात करता है। इसके बाद आता है 105वां संविधान संशोधन अधिनियम 2021 में लाया गया था। अभी मैंने आपको बताया 102वें संविधान संशोधन में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया गया और सेंट्रल को यह अधिकार दिया गया कि वो किसी भी जाति को पिछड़ा वर्ग में इंक्लूड कर सकते। तो उससे क्या हुआ, राज्य का गलती से अधिकार छिन गया। तो 105वें संविधान संशोधन अधिनियम 2021 के माध्यम से यह प्रावधान किया गया कि भैया राज्य और केंद्र शासित प्रदेश भी अपनी ओबीसी सूची बनाने का अधिकार रखते हैं। 105वां संविधान संशोधन। इसके बाद लास्ट ईयर सबसे आखिरी संशोधन हुआ है 106वां संविधान संशोधन अधिनियम 2023 में लाए। 106वें संविधान संशोधन अधिनियम की बात करें 2023 की, तो यह लोकसभा, राज्यों की विधानसभा और दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश की जो विधानसभा है उसमें महिलाओं को 33% आरक्षण का प्रावधान करता है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने लोकसभा राज्यसभा में पास होने के बाद 28 सितंबर 2023 को महिला आरक्षण बिल को मंजूरी दे दी थी। यह लोकसभा, विधानसभा और दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश की विधानसभा में महिलाओं के लिए एक तिहाई, ऑलमोस्ट 33%, एक तिहाई बोल लो ज्यादा अच्छा रहेगा, एक तिहाई सीटों के आरक्षण का प्रावधान करता है। ठीक है ना। ये जो प्रावधान है याद रखिएगा, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए जो आरक्षित सीटें हैं उन पर भी महिला रिजर्वेशन के लिए लागू, मतलब अनुसूचित जाति जनजाति की जो सीट है उस पर भी एक तिहाई सीटों पर अब महिला ही आएगी, अनुसूचित जाति और जनजाति, ठीक है ना। तो ये है 106वां संविधान संशोधन 2023। क्लियर। तो यहाँ पर हमने संविधान के उन सभी टॉपिक को डिटेल में डिस्कस कर लिया जो कि आने वाली रेलवे की एग्जाम में पूछे जाते हैं, पूछे जाते हैं और सबसे ज्यादा क्वेश्चन इन्हीं टॉपिक से आते हैं। इसके अलावा अदर भी टॉपिक है जिनसे क्वेश्चंस बहुत सारे और भी पूछे जाते हैं। उन टॉपिक्स को भी अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर पूरा पॉलिटी सिस्टमेटिक रेलवे एग्जाम की बैच के लिए आपको पढ़ाया गया है। टारगेट बैच है आप सभी के लिए, लाइव क्लासेस रहेगी, Root एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर लीजिए और बहुत ही नॉमिनल चार्जेस में आप इन सभी रेलवे की एग्जाम के लिए ये सिंगल शॉर्ट बैच ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, तो पहले भी मैं आपको बता चुका हूं इसके बारे में। तो रेलवे की बैच है आप सभी के लिए, Root एप्लीकेशन को डाउनलोड करना ना भूलें। प्ले स्टोर से फ्री बेनिफिट भी है आपके लिए काफ़ी सारे, उनका भी फायदा उठाइए। आज का ये सेशन आई होप आपको अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा और रेलवे के सभी क्वेश्चन हमने सिंगल शॉट इसी वीडियो में कवर करने की कोशिश की है। सेकेंड आपके लिए मैराथन वीडियो भी आएगा पॉलिटी का रेलवे के एग्जाम के लिए, वहां पर हमने जितने भी टॉपिक आज डिस्कस किए हैं उनके एमसीक्यूज लगाएंगे जो कि रेलवे की प्रीवियस एग्जाम में हमसे पूछे गए।
वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।